हेलो, नमस्कार सभी मेरे प्यारे भाई बहनों को। मैं विवेक पांडे स्वागत और अभिनंदन करता हूँ आप सभी प्यारे भाई बहनों का। आ, आप लोगों को कहा गया था कि group D special, group C special सब कुछ चलाया जाएगा। उसी वादे के मुताबिक आपके सापेक्ष हम अभी उपस्थित हैं और विशेष तौर पर उपस्थित हैं प्यारे विद्यार्थियों। आप देख सकते हैं संपूर्ण हिंदी आपको एक ही क्लास में मिलेगी और ये कक्षा आपकी ग्रुप सी स्पेशल है। यह ग्रुप सी स्पेशल के तौर पर आपके सामने पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करवाऊँगा। आज मैं जो प्रक्रिया अपनाने वाला हूँ वो लगभग लगभग 50 प्रश्न आज आपको हल करवाऊँगा। आराम से समझ लीजिए कि प्रक्रिया के अंतर्गत क्या-क्या शामिल है। 50 प्रश्न होंगे। सबसे पहली चीज तो प्रक्रिया में ये शामिल है। दूसरी बात जो शामिल की गई है वो कुछ यूँ है, एक बात। दूसरी बात कि इन प्रश्नों के मुताबिक आपको कंटेंट भी दिया जाएगा, यानी इन्हीं प्रश्नों के मुताबिक आपको कुछ बीच-बीच में कंटेंट, जैसे मान लीजिए कि सवाल कारक का है तो कारक क्या होता है, हमारे सभी प्यारे भाई बहनों के लिए जो अभी तक शायद हमसे नहीं भी जुड़े थे, आज पहली बार जुड़ेंगे या जुड़े थे परंतु पेड बैच में नहीं थे, तो उन सबको ध्यान में रखते हुए निःशुल्क तौर पर ये पूरे के पूरे चैप्टर्स, जैसे मान लीजिए निपात से प्रश्न आ रहा है, अब बच्चे को नहीं पता कि निपात क्या होता है, तो कंप्लीट निपात का प्रश्न भी हल करेंगे और निपात होता क्या है, ताकि आने वाले 17-18 तारीख को कोई कष्ट न बचे, इसलिए ये पूरा कंटेंट भी। जैसे मान लीजिए कि पदबंध से सवाल आ रहा है तो पदबंध आपको पढ़ना, आप नहीं जानते कि भाई पदबंध ये क्या होता है, ये तो बड़ा बवालिया सा ही टाइप का कुछ दिख रहा है, ये क्या है मुझे तो पता ही नहीं है, तो वो भी मैं साथ में पढ़ाता चलूँगा। तो इसी तरीके से आपको मैं पूरा का पूरा ये कक्षा देने वाला हूँ। ये क्लास लगभग लगभग आपकी डेढ़ घंटे की होने वाली है, तो डेढ़ घंटे के लिए अपने सारे नोटिफिकेशन बंद कर लीजिए, सारी बातचीत इतर जो अन्य चीजें हैं उसको बंद करके केवल और केवल डेढ़ घंटे के लिए यहाँ पर आप अपने आप को एकत्रित कर लीजिए। बस ध्यान रखिएगा आदरणीय स्वामी विवेक, विवेकानंद जी की बातें, उत्तिष्ठ जागृत प्राप्य वरान निबोधत, यानी उठो जागो और अपने लक्ष्य तक पहुँचने तक आराम मत करो। जब तक लक्ष्य न प्राप्त कर लो तब तक आराम हराम है, ये ध्यान रखना। यदि आप लक्ष्य तक पहुँचने के बीच में आराम, स्वतंत्रता, अपनी गंभीरता का त्याग करते हैं तो फिर आप इसके लिए स्वजिम्मेदार होंगे। इतना ही नहीं, ये तो अभी 12 बजे वाली मैराथन है ना, इसके बाद जिसका तुम्हें था इंतजार वो घड़ी आ गई। दूसरा मैराथन जो है हमारे बड़े भाई आदरणीय संदीप सर लेंगे, और ये जो मैराथन आपकी होगी ये होगी आज की तिथि में, ध्यान रखिएगा लाइव मैराथन आज की तिथि में संध्या सात बजे आपको गणित का देखने को मिलेगा। कल आप लोगों ने ग्रुप डी स्पेशल देखा था, आज आप ग्रुप सी स्पेशल देखेंगे। और बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से सर ने ग्रुप डी के प्रश्नों को एकदम आपके सामने, और सुनिए, जो बच्चे नए हैं, नवीन हैं, जिनको अभी गणित से बहुत ज़्यादा लगाव होने के बाद भी वो नहीं कर पाते, वो भी इस मैराथन में सात बजे आके देख लीजिएगा, आप मचाएँगे अपने सत्रह अट्ठारह तारीख वाले पेपर में। ठीक है? तो विश्वास आपका जो कायम है वो कायम रहेगा और इसी प्रकार मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। तो अब आपकी इजाज़त हो, संख्या में वृद्धि हो जाए। हमारे जो भी भाई बहन है, एक बार लगातार शेयर कर दीजिए। आज की संख्या टारगेट एक हज़ार है। अगर आप एक हज़ार का टारगेट पूरा कर लेते हैं तो आप मेरे द्वारा एक रामबाण सीरीज़, रामबाण आपको मिलेगा प्यारे विद्यार्थियों। ये रामबाण क्या है? भैया, जब प्रभु श्री राम कोई बाण चला दें तो वो अचूक होता है। समुद्र को भी निकल करके मांगना पड़ता है माफ़ी और पढ़ने पड़ते हैं चरण और कहना पड़ता है कि प्रभु मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं देरी हो गई मुझे। मैं जल्दी आ रहा था, रास्ते में थोड़ा विश्राम करने के चक्कर में देरी हो गई और वो दूसरी दिशा में छोड़ना पड़ा। तो इसी तरह आज आपको एक काम की चीज़ मैं अंत में बता के जाऊँगा, ताकि आप अपने 17-18 तारीख वाली परीक्षा में, चूँकि ये परीक्षा कौन करा रहा है, एनटीए करा रहा है। हाईकोर्ट की परीक्षा एनटीए पहली बार करा रहा है। एनटीए बहुत सारे परीक्षाएँ कंडक्ट कराता है, लेकिन इस परीक्षा को हाईकोर्ट ने पहली बार एनटीए के हवाले कर दिया है। आप देख लीजिए, पेपर भी बना दीजिए और उसके उत्तरों की जांच भी आप ही कर लीजिए, लेकिन फिर भी एनटीए की सारी खामियाँ मैं आपके सामने खोल के रख दूँगा, तर दह दर तह। देखिए, पहला सवाल, ये पूरा का पूरा जो आपका पेपर है ये थोड़ा सा एडवांस लेवल का है, थोड़ा अच्छी प्रकृति का है, लेकिन परेशान और डरने की जरूरत नहीं है, आपका भाई आपके साथ है। सारे तथ्य आपके सामने रखूँगा, सारी चीजें बहुत इत्मीनान से बताऊँगा, अच्छे से बताऊँगा। पहला सवाल ले लीजिए, क्या कहता है पहला सवाल आपके सामने कि निम्नलिखित को सुमेलित करिए। आपके सामने सूची एक है और सूची दो है। देखिए, सूची एक क्या कहती है और सूची दो क्या कहती है। सूची एक, आप, यह, कुछ, जो, ये सब आपके सामने एक सर्वनाम है और इन सभी सर्वनामों को इधर निश्चयवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक और अनिश्चयवाचक के आधार पर मिलान करना है। ठीक है, और मिलान करके इन आधारों पर उत्तर देना है। इस तरह के प्रश्न देखने में बड़े भड़काऊ और डरावने जरूर लगते हैं, परंतु जब आप इन पर थोड़ी सी निर्भरता दिखाते हैं, थोड़ा आश्रय देते हैं इनको अपने यहाँ पर, तो ये आपके मित्र बन जाते हैं। और मित्र कभी शत्रु नहीं होता है, अच्छा मित्र शत्रुता नहीं निभाता, ध्यान रखिएगा।
इस तरह के प्रश्नों को आप कैसे हल करेंगे? तो आप इनमें से जो कुछ भी एक जानते हो, देखिए ध्यान दीजिए, ये क्लास ऐसी क्लास नहीं है कि धड़ाधड़ धड़ाधड़ 400-500 सवाल हल करवा दिया जाए, नहीं। मैं आज उपस्थित हूं आपके सापेक्ष ये सिखाने के लिए कि आप कैसे अपनी एनटीए की परीक्षा को भी जबरदस्त तीर मार के उड़ा सकते हैं। तो आपको पता है कि सर कुछ कुछ अनिश्चयवाचक है, मैंने आपको अनिश्चयवाचक समझाया था। अनिश्चयवाचक में दो चीजें आती हैं, एक आता है कुछ और एक आता है कोई, है ना। जैसे कुछ खाने को दे दीजिए, कोई आपसे मिलने आया है, ये अनिश्चितता का बोध कराते हैं, इसमें निश्चितता वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए, तो जब कुछ अनिश्चित है तो आपने देख लिया कुछ को अनिश्चित, तो सी का चार नंबर, देखो सी का चार कहां है, यहां पर है, यहां पर नहीं है, और कहां है, यहां है, यहां पर नहीं है। तो अगर अब आपको पता चल गया कि हमारा उत्तर या तो ए हो सकता है या सी हो सकता है, लेकिन केवल इसके आधार पर उत्तर नहीं दिया जा सकता। अब और दूसरा क्या है, तो आपको पता चल गया आप, आप निजवाचक है प्यारे बच्चों, है तो पुरुषवाचक भी, ध्यान दीजिए, आप है तो पुरुषवाचक भी, क्या बच्चे, है तो पुरुषवाचक भी, परंतु ध्यान देना मेरे लाल कि यहां पर पुरुषवाचक नहीं है, तो ए का तीन नंबर कहां पर है, तो ए का तीन नंबर केवल और केवल सी में है, इसलिए C is the right answer. जरूरी नहीं है कि आपको सारी बातें पता हो, ठीक है, आपको सारी बातें पता हो ये जरूरी नहीं। अब देखिए, जो सो जो होता है ये संबंध का बोध कराता है और यह जो होता है ये निश्चितता का बोध कराता है। जब मैंने आपको पढ़ाया था तो सारी बातें बताई थी, तीन चार बातें और लेते चलिएगा मेरे प्यारे लाल लालियों, बढ़िया से एकदम। देखिए, जब हम बात सर्वनाम की करेंगे तो सर्वनाम में चार छह बातें ध्यान रखिएगा। प्रश्न पूछ रहा है, यह जो है जब पूछा जाए कि सर्वनाम के भेद कितने होते हैं तो आपका क्या उत्तर आएगा, और जब कभी आपसे पूछा जाए कि सर्वनामों की संख्या कितनी होती है तो क्या उत्तर आएगा। तो आप बताएंगे कि सर सर्वनामों के छह भेद और सर्वनामों की संख्या ग्यारह बताई जाती है। सरकार भेद कौन कौन से होते हैं, हैं? सर्व सर्वनामों के भेद कौन कौन से होते हैं ये बताइए। हाँ चलिए, अब देखिए कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले आप बताएंगे कि भैया पुरुषवाचक होता है एक हमारा, क्या होता है बच्चे, एक पुरुषवाचक होता है। एक पुरुष भी कितने प्रकार का होता है, तो भैया तीन प्रकार का होता है। उत्तम पुरुष होता है सरकार एक हमारा, एक होता है हमारा मध्यम पुरुष होता है बच्चे, एक हमारा मध्यम पुरुष होता है बच्चा, एक हमारा अन्य पुरुष भी होता है। पुरुष तीन प्रकार के होते हैं भैया। देखो दुनिया में बहुत प्रकार के पुरुष होते हैं, लेकिन जब सर्वनाम में पुरुष पूछे तो तीन ही बताना है, ध्यान दीजिएगा। है यहां पर यह कक्षा आपकी मतलब कंटेंट और प्लस क्या क्वेश्चन दोनों मिक्स लेकर के चलेंगे हम यहां पर, ठीक है। पुरुषवाचक का मामला खत्म हो गया। अब पुरुषवाचक में भी जरा सा मेरी बात गौर से समझ लीजिए, दोबारा गलती नहीं करना है किसी को भी।
जब उत्तम पुरुष की बात करेंगे तो इसमें आता है मैं और हम आता है। मैं एक वचन को प्रदर्शित करता है, जबकि हम बहुवचन को प्रदर्शित करता है। ये बहुवचन को प्रदर्शित करता है, ठीक है। मध्यम की जब बात करूँगा तो यहाँ पर आ जाएगा तू, यहाँ पर आ जाएगा तुम, यहाँ पर आ जाएगा आप। इतनी बात समझ में आ गई होगी बहुत कायदे से आप लोगों को। प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कृपया शेयर करते चलिए, बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है ना। चलिए अब देखिए अन्य पुरुष की बात करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा यह, वह, ये, वे और वो। इतनी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पर। पुरुषवाचक के बाद फिर आपका आ जाएगा निश्चयवाचक। आपने पढ़ा कि भैया निश्चयवाचक भी होता है। निश्चयवाचक करता क्या है? तो ये किसी भी चीज़ की निश्चितता का बोध कराता है कि कोई भी चीज़ दूर है कि पास है। यह, वह, यह जो है नजदीक के लिए, नजदीक के लिए और प्यारे विद्यार्थियों दूर के लिए, दूरवर्ती होता है वह। ये दूरवर्ती वस्तुओं, व्यक्तियों के लिए, स्थानों के लिए इस्तेमाल होता है। अनिश्चयवाचक भी दो ठो होते हैं प्यारे विद्यार्थियों। अनिश्चयवाचक की जब बात करेंगे, अनिश्चयवाचक की भी जब हम बात करेंगे, वार्ता करेंगे, अनिश्चयवाचक, तो अनिश्चयवाचक भी प्यारे विद्यार्थियों दो हो जाता है, कुछ और कोई। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अनजान दशाओं में, मेरी दो कहानियाँ आप ध्यान से सुनिएगा। जैसे कहा जाए चाय में कुछ मिला है, चाय में कुछ मिला है, तो जब आप कहते हैं चाय में कुछ मिला है तो प्यारे बच्चों एक बात बताओ, उसमें कोई चीज पड़ी हुई है ना, यानी कि वो क्या कर रहा है, कुछ का प्रयोग हम कब करते हैं, कुछ का प्रयोग कब करते हैं, वस्तु बोधक होता है, ये वस्तु का बोध कराता है, ये वस्तु बोधक होता है। लेकिन जैसे मान लीजिए कि आपके पिताजी से कोई व्यक्ति मिलने आया और वो घर पर नहीं है, ऐसी दशा में आप उस, जब व्यक्ति ने आपके दरवाजे को खटखटाया, भैया नॉक नॉक, आप गए दरवाजा खोले और आपसे पूछा कि भैया आपके पिताजी हैं, जरा एक कागज पे साइन लेना था, कृपया उनको बुला दीजिए। तो आप तुरंत एकदम जस्ट तनया उर, काय, काय चला रहा है जी अंदर है, तमीज नहीं है, तो बताएँगे कि सरकार कहती तो आपके आपके पिताजी के मैं मित्र हूं, उनसे एक पेपर में साइन भर लेना था, आप तो चढ़े जा रहे हैं एकदम से, लग रहा है मार काट कर लेंगे। वो डर गया बेचारा। तो आप कहेंगे ना कि अरे हम आपको कभी देखे ही नहीं है, क्यों? क्योंकि आप अनजान दशाओं का इस्तेमाल किया जाता है, तभी तो अनिश्चित है, ठीक है। अब वो आपसे कहेंगे कि अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, जब पिताजी आएँगे तो बता देना कि कोई मिश्रा अंकल मिलने आए थे। फिर शाम को आप क्या कहेंगे, पिताजी को देखेंगे तो क्या बोलेंगे, अरे वो आपसे कोई मिश्रा अंकल मिलने आए थे, तो वहाँ पर आपने क्या किया, कोई का इस्तेमाल जो है वो व्यक्ति बोधक होता है बच्चा। ये सारे सवाल एनटीए आपसे पूछ सकता है, इसलिए आपके सामने रख रहा हूँ ताकि सत्रह अट्ठारह को कोई दिक्कत तकलीफ न रह जाए। ठीक है मेरे भाई, ये तो हो गया, एक आपका निश्चय पढ़ लिया, एक आपने अनिश्चय पढ़ लिया, एक आपने पुरुष पढ़ लिया। एक होता है बच्चे आपका निजवाचक। देखो ध्यान से देखो, निजवाचक में क्या होता है मेरे लाल। अब निजवाचक सर्वनाम क्या होता है, ये निजी अवस्थाओं में प्रयोग किया जाता है। निजी अवस्थाओं में निजवाचक सर्वनाम का इस्तेमाल किया जाता है। निजी का मतलब क्या भैया, निजी अवस्था मतलब क्या होता है, जैसे स्वयं के लिए प्रयोग किया जाए, जैसे कहा जाए आप रहने दीजिए मैं आप ही चला जाऊँगा। जैसे मान लो रास्ते में तुम निकले, कलुआ गाड़ी लेके निकला, रास्ते में श्यामा दिख गई, तुरंत गाड़ी अपनी घुमा के श्यामा की तरफ पहुँच गया। कहा कि श्यामा चलो मैं तुमको छोड़ देता हूँ। श्यामा ने कहा आप रहने दीजिए मैं आप ही चली जाऊँगी। ठीक है, हमें मोहल्ले में बेइज्जती कराने कोई शौक नहीं तुम्हारे साथ जाके। तो क्या किया, जब मैं आपके सामने ये उदाहरण रख दूँ, आप रहने दीजिए, अब इस बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, आप रहने दीजिए, आप रहने दें, मैं आप ही चली जाऊँगी, मैं आप ही चली जाऊँगी या चला जाऊँगा। ठीक है, मैं आप ही चली जाऊँगी। अब मेरी एक बात ध्यान से सुनो और मेरे भाई उत्तर दो कि आप क्या बताओगे, ये भी आप है, ये भी आप है। अब आपने दो दो ठो आप देखा, आप कंफ्यूज, कौन सा आप कैसा आप। तो जैसे जब आपने कहा, जब उसने उत्तर दिया श्यामा ने कि आप रहने दीजिए, तो मतलब दूसरे को कहा। जब किसी दूसरे को कहा जाता है तो बच्चे वहाँ पर पुरुषवाचक होता है। ध्यान से सुनना, ये आपका मध्यम पुरुष है, वक्ता द्वारा कहा गया, श्रोता द्वारा सुना गया, ठीक है ना। यहाँ पर जो आप है ये स्वयं के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसलिए ये निजवाचक है। तो निजवाचक की कहानी भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी, है ना। कितने बच्चे हैं यहाँ पर जो बता सकते हैं कि सर बहुत मजा आ रहा है, इसी तरह पूरा सेशन आगे लेकर के चलिए। कितने बच्चे चाहते हैं कि सर सेशन को इसी तरह से आगे लेकर के चलिए, पूरा समझ में आ जाएगा, बहुत मजा आ जाएगा। हम्म, बहुत बढ़िया। बताओ बच्चे, कितने बच्चे चाहते हैं कि सर इसी तरह सेशन को आगे लेकर के चलिए, बहुत मजा आ रहा है, आनंद आ रहा है, सेशन को इसी प्रकार से आगे लेकर के चलिए कृपया। बताओ कितने बच्चे चाहते हैं कि सर सेशन को इसी तरह से आगे बढ़ाया जाए, प्लीज कमेंट करें। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, और पूरा का पूरा कंटेंट भी आपको सीखने को मिल जाएगा, नहीं? हाँ बहुत बढ़िया, क्या बात है। लेकिन शेयर तो तुम करोगे नहीं, मैं तो जानता हूँ ना तुम्हें लाइक करना आता है ना तुम्हें शेयर करना आता है। बस सर सारी मैराथन दे दो सर, सारे क्वेश्चन फंस जाए भाई, मजा आ जाए, सब करके आ जाए, सिलेक्शन हो जाए। और गुरुजी को क्या मिले, ना लाइक मिले ना शेयर मिले, हैं, कुछ नहीं करना है, बस तुम पढ़ा दो, हमारा कल्याण हो जाए, हम क्या जाने तुम कौन हो फिर। नहीं, बहुत सही है, मतलबी तो तुम बहुत हो। अब देखो तीन हमने कर लिए, उसके बाद आता है भैया प्रश्नवाचक। एक आता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। सिंपल सी बात है, जहाँ पर प्रश्न किया जाएगा प्रश्नवाचक होगा, क्वेश्चन मार्क दिखाई पड़ेगा। जैसे इसमें आ जाएगा कौन और क्या, ये सब प्रश्नवाचक का बोध कराते हैं। तुम कौन हो, तुम क्या करने आए हो, है ना। चलिए ये हो गया। एक होता है प्यारे विद्यार्थियों संबंधवाचक, एक होता है संबंधवाचक। जरा इसको भी समझ लीजिए, संबंधवाचक क्या होता है, इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं मेरे प्यारे भाई बहनों। तो जब बात संबंध की करेंगे तो जो सो संबंध होगा, है ना, जैसा वैसा संबंध होगा। जैसे मान लीजिए आपसे कहा जाए जो बोओगे सो काटोगे, है ना, इस तरह कह दिया जाए जो बोओगे सो काटोगे, ठीक है, जो बोओगे सो काटोगे। अब मान लो आपसे ये कह दिया जाए कि भैया जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे। समझ पा रहे हो आप लोग? ये सब संबंध का बोध करा रहा है। पूरा सर्वनाम सर आपको समझा दिए हैं, पूरा सर्वनाम आपको सर ने समझा दिया, कोई दुख नहीं बचा है। C is the right answer. एक क्वेश्चन का आंसर मिला और दोबारा आप सर्वनाम से कोई सवाल आएगा तो सर गलती तो नहीं होगी, क्योंकि आपने बड़ी मेहनत से समझा दिया। अब दूसरा सवाल देखो, बिना रुके बिना थके, बहुत अच्छे शानदार। देखो, निम्नलिखित में से जातिवाचक संज्ञा का, जातिवाचक संज्ञा का शब्द नहीं है। जाति क्या करता है? जो समूची जाति का बोध कराता है, ये समूची जाति का बोध कराता है। मतलब जैसे घोड़ा कहने से सभी घोड़े, गधा कहने से सभी गधे, है ना, जैसे शिक्षक कहने से सभी शिक्षक, है ना, जैसे डॉक्टर कहने से सभी डॉक्टर। एक बात बताओ, ये दूसरा नंबर सवाल है, मेरी एक बात ध्यान से सुनिए और उत्तर करिए। जैसे कहा जाए, आपने कहा अरे मेरी तबीयत नहीं सही है, मैं डॉक्टर को दिखा दूँ, डॉक्टर को दिखा दूँ, आपसे पूछेंगे ना कौन से डॉक्टर को दिखाओगे, शहर में तो सभी डॉक्टर हैं, मतलब बहुतेरे डॉक्टर हैं, आप उसमें से किसको दिखाना चाहते हैं? तो जैसे आपने कहा कि मैं डॉक्टर कलुआ को दिखाना चाहता हूँ, आपने कहा मैं डॉक्टर कलुआ से अपना इलाज करवाऊँगा। तो अब भैया एक बात बताओ, डॉक्टर कलुआ तो व्यक्तिवाचक हो गए कि नहीं हो गए? क्योंकि आपने निर्धारित कर दिया, आपने एक नाम दे दिया, आप निश्चित कर दिए, तो निश्चित नामों को, जैसे मेरा नाम विवेक पांडे सर, आपका नाम, आप पे इतने सारे नाम हैं भैया, रॉक रॉक स्टार जी हैं, प्रिया जी हैं, हैं कंचन जी हैं, भानु जी हैं, ए आर जे राज जी हैं, कविता जी हैं, कुलदीप जी हैं, धीरज जी हैं, मिश्रा जी हैं, लक्ष्मी जी हैं, इतने सारे भाई बहन, आप सबका नाम व्यक्तिवाचक। आप कहोगे सरकार कोई ट्रिक बता देते, <laughs> लगे हाथ काम हो जाता, इतना काय मेहनत करवा रहे हैं। ट्रिक बता देता हूं, कभी गलती नहीं होगी, लेकिन देखना, ध्यान देना, सरकार पूछ रहा है नहीं है, जातिवाचक नहीं है, तो कह रहे हैं मनुष्य, मनुष्य कहने से सभी मनुष्यों का बोध होता है, नदी कहने से सभी नदियों का बोध होता है, गाय कहने से सभी गायों का बोध होता है, लेकिन जैसे गंगा कह दिया गया ना, तो गंगा कहने से एक निश्चित नदी का नाम व्यवस्थित रूप में आपके सामने आता है। तो दूसरे का सी विकल्प बिल्कुल ठीक है, पहले का भी सी था, दूसरे का भी सी है। क्लियर ना? हाँ, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। चलिए अब देखो अगला, अब देखो यहाँ पर भी मैं समझा देता हूँ कि सर ट्रिक क्या है। संज्ञा के लिए ट्रिक देख लो मेरे भाई, संज्ञा ट्रिक, संज्ञा ट्रिक। अब देखो ध्यान से, ये जो ज्ञा है ना, ये बनता है ज और इया से, इसीलिए इसको वास्तव में संज्ञा नहीं संज्ञा पढ़ा जाता है। ये वास्तव में इया है, इसे संज्ञा पढ़ा जाना चाहिए। अब मेरी बात गौर से सुनना बच्चे, संज्ञा की अगर बात करूँ तो इसके पाँच भेद बताए जाते हैं। एक प्रश्न यदि आपसे पूछ ले कि रचना के आधार पर संज्ञा के कितने भेद हैं, किसके आधार पर बच्चे? रचना के आधार पर, तो कई विद्वान तीन बता देते हैं, और वैसे तो अधिकतर विद्वानों ने इसके पाँच भेदों की चर्चा किया है। जब बात व्यक्तिवाचक संज्ञा की की जाए बेटे, तो कैसे उत्तर करोगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा के लिए आपको कैसे चुनाव करना होता है? जब कभी भी बात आ जाए कि संज्ञा व्यक्तिवाचक है, तो देख लेना पहली चीज की संज्ञा दृश्य होनी चाहिए और सदैव एक वचन होनी चाहिए बेटे, सदैव एक वचन होनी चाहिए। जब आप इतनी चीज कर ले जाओगे तो आपको कोई दुख नहीं रह जाएगा। आप देख लीजिए कि व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का बहुवचन कभी बनता नहीं है। आप मुझे बताइए, क्या आप मेरे नाम का बहुवचन बना लेंगे क्या? आप सब छोड़िए, क्या आप अपने नाम का बहुवचन बना लेंगे? आप कहेंगे सरकार मेरे नाम का बहुवचन नहीं बनता। मैं कहूँगा इसीलिए आपका नाम व्यक्तिवाचक है, आपके शहर का नाम व्यक्तिवाचक है। देखिए आप संज्ञा को अभी तक समझे हैं कि नहीं समझे हैं, लेकिन मैं आपको समझा सकता हूं, यह मुझे पता है।
आप अगर कहेंगे कि सर हम इलाहाबाद में रहते हैं, प्रयागराज में रहते हैं, प्रयागराज एक संज्ञा है, मैं कहूँगा कि अरे मूर्खों, प्रयागराज एक शहर है, ये कोई संज्ञा नहीं है, ये जो है वो एक शहर है, ये कोई संज्ञा थोड़ी है, ये तो एक शहर है। फिर अब बात आती है कि जब ये एक शहर है तो संज्ञा कौन है? इसी शहर को पुकारने के लिए, इसी शहर का नाम लेने के लिए हम एक संज्ञा इस्तेमाल करते हैं, इसी शहर का नाम लेते हैं, और यही जो नाम होता है प्यारे बच्चों, यही नाम संज्ञा होता है। जिस कागज पर आप चीजें नोट कर रहे हो वो कागज, वो कागज क्या है, वो कागज क्या है प्यारे विद्यार्थियों, वो एक पदार्थ है, वो संज्ञा थोड़ी है। उस पदार्थ को नाम दिया गया कागज, वो नाम संज्ञा है। मैं, मैं एक व्यक्ति हूं, मैं एक पुरुष हूं, और मुझे इस पुरुष को बुलाने के लिए, पुकारने के लिए एक नाम इस्तेमाल किया गया, वो नाम संज्ञा है। ध्यान दीजिएगा, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं सब संज्ञा है, सबको पुकारने के लिए एक सुंदर सा नाम इस्तेमाल किया जाता है, वही नाम संज्ञा होता है। आज के बाद आप शहरों को संज्ञा मत कह दीजिएगा, मनुष्यों को संज्ञा मत कह दीजिएगा, संज्ञा वास्तव में उनके नाम को कहते हैं, व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के नाम को। तो यही जो संज्ञा है इसके दो रूप बताए जाते हैं। संज्ञा या तो दृश्य हो सकती है, आराम से समझो, बहुत अच्छे समझा रहा हूं, या तो संज्ञा दृश्य हो सकती है या तो संज्ञा अदृश्य हो सकती है, और सभी संज्ञाएँ दृश्य होती हैं, बस एक भाववाचक संज्ञा को छोड़ करके। ये जो भाववाचक संज्ञा है ना, जिसको केवल और केवल महसूस किया जा सकता है, देखा नहीं जा सकता है, उसे ही हम अदृश्य। कहीं किताब में नहीं पाओगे आप, जितनी ट्रिक बता रहा हूं कहीं किताब में अगर पा जाना तो ले आना, मैं कलम रख दूँगा, कभी नहीं उठाऊँगा पढ़ाने के लिए। कभी किताब में आपको ये चीजें नहीं मिलेंगी जितनी चीजें ये सब मैं बता रहा हूं। आप एक तो एक तो उठा के ले बता देना, ये सब मेरी खुद की डेवलप की हुई चीजें हैं जो मैं आपके सामने निःशुल्क रख रहा हूं, निस्वार्थ भाव से रख रहा हूं, कहीं नहीं मिलेगा आपको, ठीक है ना मेरे भाई। अब देखो, व्यक्तिवाचक के बाद अब सरकार आपको जातिवाचक पहचानना है। जातिवाचक कैसे पहचानोगे? जातिवाचक संज्ञा की पहचान कैसे की जाती है महोदय, जरा बताएँ। देखो मेरे भाई, जब आप बात जातिवाचक की करते हो ना, तो एक चीज देख लेना कि संज्ञा दृश्य होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि भाववाचक को छोड़ दे तो सारे ही दृश्य हैं, व्यक्ति, जाति, समूह, द्रव्य, सब दृश्य हैं मेरे भाई, हैं। चलिए अब देखो, दृश्य के साथ साथ क्या हो जाए, वो बहुवचन हो जाए, वो बहुवचन हो जाए, या तो फिर ऐसा एक वचन जिसका बहुवचन बने, ऐसा एक वचन शब्द हो, ऐसा एक वचन हो जिसका बहुवचन बने।
जिसका बहुवचन बने, जिसका बहुवचन बने। ध्यान देना, ऐसा एक वचन हो जिसका बहुवचन बने तो उसी को हम जातिवाचक कह देते हैं। तीसरा देखिएगा, समूह की जब बात की तो समूहवाचक में कुछ निश्चित शब्द होते हैं, जैसे मेला, है ना, कक्षा। मैं बता रहा हूं जितना इसके बाहर कुछ नहीं पढ़ना है आपको। परिवार, परिवार, मंडल, गुच्छा। जैसे मान लीजिए आपके सामने क्या कह दिया जाए, आपके सामने कह दिया जाए बाजार, ये सब समूह है प्यारे बच्चों। इसके अलावा आपको इसमें अलग से कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। और देखिए जैसे कह दिया जाए टीम, और देखिए जैसे कह दिया जाए क्या सेना, आपने अभी देखा होगा कि किस प्रकार भारतीय जवान चीनी सैनिकों को बल बल डंडे डंडा कूट रहे हैं, बड़ा मजा आ रहा है देख करके, वैसा ही बिल्कुल कुछ। और उसके बाद अब आ जाता है चौथा द्रव्यवाचक। एक ही पेज में पूरा का पूरा कंटेंट लेके जाएंगे आप। द्रव्य जहां नापतौल हुई जाए बिटवा हुआ द्रव्य होता, का समझा? जहां नापतौल होए वहां द्रव्य होत भैया। द्रव्य क्या होता है? द्रव्य जहां नापतौल हो जाए, नापतौल वाली चीजें हैं तो द्रव्य है, नापतौल नहीं तो द्रव्य नहीं है। समझ गए कि नहीं समझ गए? अब मेरी बात समझिए मेरे भाई, मेरी बात समझिए, ठीक है। पाल महोदय थोड़ा इत्मीनान करो, ये सवाल हाई कोर्ट का है, मैं अभी बताऊंगा। 20 बार तुम्हारे कमेंट करने से ना तुम ये सीख पाओगे, ना बाकी बच्चों को भी डिस्टर्ब करोगे, अभी ब्लॉक हो जाओगे खामखा। देखिए नापतौल की बात की जा रही, तो जहां पर भी नापतौल आ जाए वो द्रव्य होता है, ठीक है। लेकिन नापतौल को एक चीज ध्यान रखिएगा, इसे गिना नहीं जा सकता, इसे गिना नहीं जा सकता। और जब इसको गिना नहीं जा सकता तो ये क्या हो जाएगा? द्रव्य हो जाएगा। द्रव्य को कभी नहीं गिना जा सकता, द्रव्य को कभी गिना नहीं जा सकता। समझ गए मेरे भाई? अब देखो जैसे आपने कहा सर एक ये एक बोतल पानी, मैं इसको गिन पा रहा हूं, एक बोतल पानी, दो बोतल पानी, तीन बोतल पानी। मैं कहूंगा नहीं मेरे लाल, आप बोतलें गिन रहे हैं, बोतलें। जैसे ही आप इस पानी को यूं ऐसे खोल के पलट देंगे, मामला बदल जाएगा। वो पानी आप नहीं गिन सकते, जिस रूप में जाए, जिस चीज में जाएगा उसी का आकार ग्रहण कर लेगा, आप गिन ही नहीं सकते, संभावना ही नहीं बनती गिनने की, नहीं गिन सकते आप उसको, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब मैं इस पूरी बात को बताने के बाद एक आपका आ जाता है भाववाचक संज्ञा। अब भाववाचक में क्या होता है, जो अदृश्य संज्ञाएं होती हैं प्यारे लाल लालियों, वो भाववाचक हैं। ये कंप्लीट ट्रिक आपके सामने मैंने रख दिया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके काम आएगा। बड़ी सुंदर कक्षा, एक बार सभी प्यारे भाई बहन मिल करके शेयर कर दो सारे बच्चे। संख्या आज एक हजार के पार जानी चाहिए, ये मैं आप लोगों से समझ लीजिए कि मैं बहुत अच्छे से एक एक तथ्य आपको पढ़ाऊँगा पूरा क्लास में, एकदम इसके बाहर कुछ आपको जाने की ज़रूरत ही नहीं है। दूसरा हो गया बेटा, तीसरा देख लो, अब तीसरे में क्या है? हाँ शुद्ध लिखना तो बहुत इंपॉर्टेंट है। शुद्ध नहीं लिख पाए तो सब बेकार। बताओ, शुद्ध लिख के बताओ जरा, क्या हो जाएगा? कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द शुद्ध है? बताइए बताइए। चलिए, बताओ मेरे लाल, हैं? चलो। बहुत सुंदर, बहुत अच्छे लाइक कर दो सभी मेरे प्यारे भाई बहन। A is the right answer बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं ए फॉर इलाहाबाद और अब इस शहर का नाम प्रयागराज है। तो यहाँ पर A is the right answer राष्ट्रीय लिखा जाता है। ट पर हम ज़्यादा वक्त बिता रहे हैं, दो मात्रा काल दे रहे हैं तो हमारा राइट आंसर ए हो जाएगा। चौथा नंबर सवाल, प्राणों का अंत करने वाला, इसके लिए एक शब्द बताइए, प्राणहीन, प्राणांतक, प्राणांत और मृतक। जब प्राणों का अंत करने वाला, इसके लिए एक शब्द बताइए। जैसे आपसे कह दिया जाए प्राणहीन तो ये हो जाएगा प्राण से हीन बेटा। क्या हो जाएगा? प्राण से हीन हो जाएगा। अगर आपसे समास पूछ लेता इसी में इसी में कह देता कि मेरे लाल समास बता दो तो तुम क्या करते? सिट्टी पिट्टी गुम नहीं करना, बता देना कि प्राणहीन में तत्पुरुष समास है, क्योंकि बच्चा आप जानते हो कि जिस समास में कारकों का लोप हो जाए, उसे क्या कहा जाता है? जब समास में कारकों का लोप हो जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं? कारकों का लोप हो जाए जिस समास के साथ उसे हम क्या कहते हैं? हम उसे कह देते हैं तत्पुरुष समास। और ध्यान से सुनो, प्राणांतक हो जाएगा। क्या बच्चे? प्राणांतक, प्राणों का अंत करने वाला। प्राणांतक क्या होता है? जो प्राणों का अंत कर दे। अगर तुम्हारे प्राणों का अंत कर रहा है, कौन कर रहा है? यूँ समझो, मैं तुम्हें समझाता हूँ। कहते हैं ना, कर्ण के बारे में लिखा है रामधारी सिंह दिनकर जी ने, हमारे आदरणीय कवि। कहते हैं कि वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। क्या दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएँगे, परिजन पर अस न उठाएँगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला, हरि ने भीषण हुंकार किया, डगमग डगमग विस्तार किया, अपना स्वरूप विकराल किया और भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बाद मुझे। यह देख गगन मुझमें लय है, यह देख पवन मुझमें लय है, मुझमें विलीन संसार सकल, मुझमें अमृत फूलता है, मुझमें संघार झूलता है, मुझमें उदयाचल मेरी दीप्ति भाल, भूमंडल वक्षस्थल विशाल, भुज परिधि बंद को घेरे हैं, मैनाग मेरुपद मेरे हैं, दिपते जो ग्रह नक्षत्र निकर सब हैं मेरे मुख के अंदर। जब अर्जुन ने कर्ण का वध किया तो अर्जुन क्या हो गया? प्राणांतक हो गया कर्ण के लिए। बहुत ही ध्यान से समझना, तो ये प्राणांतक होता है प्राणों का अंत करने वाला। और यहाँ पर अगर समास पूछ लेता तो बहुव्रीहि समास लगाने में बिल्कुल देरी न करिएगा। समास अगर पूछ ले तो बहुव्रीहि बता दीजिएगा। प्राणांत प्राणों का अंत, प्राणों का अंत, ध्यान रखिएगा, प्राणों का अंत, ध्यान से सुन लो, ये कहलाता है प्राणों का अंत। समास इसमें भी तत्पुरुष लग रहा है, समास इसमें भी बेटा तत्पुरुष लग रहा है। मृतक मतलब होता है पार्थिव शरीर, जिस शरीर को मिट्टी में मिला दिया गया हो, जो शरीर समाप्त हो गई हो, जो मृत हो गई हो, उसे। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, पांचवा नंबर सवाल क्या कहता है, निम्नलिखित में से विलोमार्थी की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है? उत्तर कर दीजिए, निम्नलिखित में से विलोमार्थी की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है? जटिल का सरल, देह का प्रदेय, घृष्ट का विनीत, अनुराग का विराग। आंसर करिएगा सवाल नंबर पांच। बहुत सुंदर तरीके से पढ़िए, सुंदर तरीके से एकदम आनंद लीजिए, कक्षा का लुत्फ लीजिए। मेरे साथ आप डेढ़ घंटे बने रहिए। डेढ़ घंटे के बाद जब आप सत्रह अट्ठारह तारीख को पेपर देने जाएँगे तो आप याद करेंगे दोस्त, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा। क्लास तब भी ओपन रहेगी, आके कमेंट बॉक्स भर दीजिएगा अगर मेरे कोई भी शब्द गलत निकले हों। हम्म, ठीक है भाई, अच्छा कर रहे हो आप। जटिल का सरल, सर बड़ा जटिल प्रश्न है, सर बहुत सरल प्रश्न है, जटिल का सरल, ठीक है। देह का हो जाएगा अदेय, प्रदेय नहीं होता बच्चा, देह का हो जाएगा अदेय। तो B for Bombay is the right answer प्यारे बच्चों। घृष्ट का विनीत हो जाएगा, अरे बड़ा घृष्ट बालक है, बड़ा कलुआ बालक है, मतलब कलुआ बहुत विनीत बालक है, बड़ा सभ्य बालक है, घृष्ट नहीं है। ठीक है, चलिए देह का अदेय हो जाएगा, अनुराग का विराग हो जाएगा। अगला सवाल छह नंबर देखेंगे, निपात किसे कहते हैं? आओ ये भी पढ़ लेते हैं आज।
निपात किसे कहते हैं बताइएगा। शब्द में विशेष प्रकार का बल लाने वाला अव्यय निपात होता है। ध्वनि की गतिशीलता को निपात कहते हैं। वाक्य में विराम को निपात कहते हैं या अर्थ को बताने वाला विराम होता, क्या होता है? निपात होता है। कितने बच्चे चाहते हो कि सर निपात पढ़ा दो पूरा पूरा? कितने बच्चे चाहते हैं कि सरकार निपात पूरा पूरा पढ़ा दीजिए, उड़ा देंगे, छक्के छुड़ा देंगे, इस बार एनटीए कैसा भी सवाल बना ले, हम तो धूम मचा देंगे। बताओ भाई कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि सर पढ़ाई दो, देर ना करो बस, चलो, है? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। निपात किसे कहते हैं मेरे लाल, जल्दी से बताओ। What is a निपात? निपात क्या होता है? किसी बात पर अगर अतिरिक्त भार दिया जाए, किसी बात पर यदि अतिरिक्त भार दिया जाए तो उसे निपात कहते हैं प्यारे विद्यार्थियों। किसी चीज पर अगर हमको क्या करना पड़ जाए, अतिरिक्त भार देना पड़ जाए तो उसे निपात कहा जाता है। निपात क्या होता है बेटे, आराम से समझिएगा। वाक्य में अतिरिक्त भार देने के लिए निपात का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए, ध्यान से सुनिए, किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए, किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए, अतिरिक्त भार देने के लिए, किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए, अतिरिक्त भार देने के लिए, किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए जिन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे निपात कहते हैं। जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे निपात कहते हैं। बेटा एक बात बताओ, हम अतिरिक्त भार कैसे दे सकते हैं किसी भी चीज पर? क्या उस पर कोई बोझा लाद देंगे तब ऐसा होगा? नहीं सरकार, कुछ और करना पड़ता है। जैसे वाक्य में विशेषता उत्पन्न करता है, ये वास्तव में ये क्या करता है? वाक्य में विशेषता उत्पन्न करता है, वाक्य में विशिष्टता उत्पन्न करता है। ये करता क्या है? तो विशिष्टता उत्पन्न करता है, विशिष्टता उत्पन्न करता है, निर्धारण की स्थिति पैदा कर देता है, निर्धारण की स्थिति पैदा कर देता है, निर्धारण की स्थिति पैदा कर देता है। और क्या क्या करता है सर ये? जैसे इनके लिए हम इस्तेमाल क्या करते हैं, ही शब्द प्रयोग कर लेंगे, भी शब्द प्रयोग कर लेंगे, है ना, ही प्रयोग कर लेंगे, भी ना या काश का प्रयोग कर लेंगे, या फिर हम इसके लिए कह देंगे क्या, जैसे कहा जाए केवल, जी केवल, मात्र, मात्र ही, एकमात्र, ठीक है, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करके, जैसे जी नहीं, इस तरह के शब्दों का प्रयोग करके हम निपात की निपातीकरण करते हैं वाक्य में, और ये एक प्रकार का अव्यय होता है बेटा। ये होता क्या है? तो एक प्रकार का अव्यय होता है जिस पर लिंग, वचन, कारक और काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ये वो चीज है जिस पर लिंग, वचन और कारक काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इस पर लिंग, वचन, कारक और काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है प्यारे लाल लालियों, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जैसे कहा जाए राम ने ही रावण को मारा, ऐसे कह देंगे राम ने ही रावण को मारा, इस तरह का वाक्य आपके सामने आ गया। आपसे पूछ लेंगे सरकार निपात कहाँ है, ये है। जैसे कहा जाए मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा, कह दिया जाए मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा, तो यहाँ पर भी लगा दिया गया, ये वास्तव में निपात है। जैसे कह दिया गया तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा, क्या कह दिया, तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा, तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा, रुकना ही पड़ेगा। तो ये आपका क्या है, ये वास्तव में निपात है। ये वाक्य में विशेष बल देने के लिए, अतिरिक्त भार देने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक वाक्य है। ये पूरी बात मैंने कर दिया। अब आप में से कितने बच्चे हो जो निपात पर कोई भी सवाल गलत नहीं करेंगे, सब कुछ कर ले जाएंगे। ठीक है, चलिए। जैसे कहा जाए तुमने तो हद ही कर दी, ये देखो एक वाक्य और पूछा हुआ है, तुमने तो हद ही कर दी, तुमने तो हद ही कर दी, क्या पूछ लिया, तुमने तो हद ही कर दी, तो क्या यहाँ पर ही एक निपात है, तुमने तो हद ही कर दी। ठीक है, एक बार सभी प्यारे विद्यार्थियों से मेरा निवेदन है कि आप लोग एक बार संख्या बढ़ा दीजिए, एक बार शेयर कर लीजिए सारे प्यारे भाई बहन, उड़ा दीजिए सब लोग अपनी संख्या को, मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, कमेंट करके बता दीजिए प्लीज। बहुत बढ़िया, अच्छा सेशन आप लोगों के लिए क्रिएट किया गया है। तो निपात क्या होता है बच्चे, A is the right answer. विशेष प्रकार का बल लाने वाला एक अव्यय होता है। अव्यय वो चीज होती है जिस पर जो एक अविकारी शब्द होता है, ये एक अविकारी है और इस पर लिंग वचन कारक काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस पर लिंग वचन कारक और काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यहां पर ध्यान रखेंगे तो A is the right answer. प्यारे विद्यार्थियों, जलवा है एकदम से, मजा आ गया है, हैं? चलिए अगला देखो मेरे भाई, सात नंबर सवाल क्या कहता है, शुद्ध वाक्य का चुनाव करिए। यहाँ से शुद्ध वाक्य का चुनाव करिए, कौन सा वाक्य शुद्ध है। यहाँ पर मैं जानना चाहूँगा कि आप लोगों का मत क्या है इस प्रश्न को लेकर के? आपका मत इस प्रश्न को लेकर के क्या बनता है, ये मैं जानना चाहता हूँ। प्यारे बच्चों, मेरा मन कभी-कभी बैठ जाता है, मन कभी-कभी मेरा बैठ जाता है, बैठ जाता है मेरा मन कभी-कभी, कभी-कभी मेरा मन बैठ जाता है। सात नंबर सवाल का उत्तर करिए। बहुत बढ़िया, क्या बात है, उड़ाते चलो मेरे लाल, बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हो, बहुत अच्छे। कुछ ए कुछ डी बता रहे हैं बेटा, देखो यहाँ पर डी ज्यादा अच्छा उत्तर मान्य किया जा सकता है, क्योंकि देखिए जो पुनरुक्ति शब्द होते हैं इसको कहते हैं पुनरुक्ति शब्द। क्या बोलते हैं? ये आपका पुनरुक्ति शब्द है। प्यारे बच्चों, इसी को हम पुनरुक्ति शब्द की संज्ञा देते हैं। यही हमारा पुनरुक्ति शब्द है, यानी कि दोहराव वाला जो संज्ञा आता है ना, जो दोहराव संज्ञा होती है, ये दोहराव वाले शब्द हैं, ये हमेशा प्रारंभ में आकर के वाक्य को दिखाने का प्रयास करते हैं। तो D for Delhi is the right answer. यहां पर प्यारे बच्चों डी विकल्प जो विद्यार्थी इस प्रश्न के लिए चुनते हैं वो एक करेक्ट आंसर है, एक सही आंसर है। D is the right answer. A यहां पर बहुत अच्छा उत्तर नहीं है, लेकिन फिर भी देखते हैं कि परीक्षक इसके लिए क्या आंसर की जारी करता है एनटीए। जो मैंने डी बताया है वो ज्यादा सही है, काफी रिसर्च करने के बाद डी उत्तर का चुनाव किया जा रहा है। निम्नलिखित में से रिजु का विलोम बताइएगा। ये allahabad high court के आंसू लिपि का प्रश्न पत्र था, ग्रुप सी स्टेनोग्राफर का पेपर जो था आपका, वहां पर यह प्रश्न पूछा हुआ था। आप में से बच्चों ने इस प्रश्न का जो भी उत्तर चुना था, इसका जो भी उत्तर चुना था आप लोगों ने, हाँ ए और डी में कंफ्यूजन है, उसको रिसर्च के आधार पर डी बता रहा हूं मैं। मैंने इसका उत्तर ए बताया था आप लोगों को जब आंसर की रिलीज किया गया था, लेकिन अभी बहुत रिसर्च करने के बाद मैं समझता हूं कि डी ज्यादा अच्छा उत्तर मुझे समझ में आता है। कई व्याकरणिक नियमों के आधार पर डी को ठीक समझ में आया तो मैंने डी अभी बताया है, ठीक है, क्योंकि पुनरुक्ति वाले शब्दों का प्रयोग हमेशा वाक्य के प्रारंभ में किया जाता है जो उस वाक्य को निर्धारित करते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, आप इस प्रश्न के लिए उत्तर कुछ भी चुने, मेरी बात ध्यान सुन लीजिए पहले। आप इस प्रश्न के लिए उत्तर कुछ भी चुने, लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, ये प्रश्न एफ होना चाहिए, ये प्रश्न एफ होना चाहिए, ये सवाल गलत है, ये सवाल गलत है, आपके हाई कोर्ट का ये सवाल गलत है, ये सवाल गलत है प्यारे बच्चों। इसके लिए आप एकदम परेशान मत होइएगा। संभव है कि आप में से विद्यार्थियों को इसके लिए एफ करके उत्तर दिया जाए, सभी विद्यार्थियों को समान अंक दिए जाएं, क्योंकि रिजु का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा, रिजु का मतलब होता है टेढ़ा, ठीक है, रिजु का मतलब होता है प्यारे बच्चों जो है सी, रिजु का मतलब होता है सीधा और वक्र का मतलब होता है टेढ़ा। रिजुरेखी लाइन खींचिए तो सीधी लाइन खींचिए, सीधा लाइन खींचिए। और इसके लिए जो सही विलोम होता है वो होता है वक्र। वक्र का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा। अब इनमें से यदि मैं बात करूँ बाकी प्रश्नों के आधार पर, इसमें से मैं यदि बात करूँ थोड़ा सा आपसे, तो विकर्षण का आकर्षण हो जाएगा। ध्यान से समझ लीजिए, विकर्षण का आकर्षण हो जाएगा। परीक्षा को समझिए, आंसर क्या दिए हैं क्या लिए हैं, फालतू बातें नहीं, केवल मस्तिष्क समझिए कि आप कैसे 17-18 तारीख को टॉप कर सकते हैं, बस ये देख लीजिए। आप ऐसी सोच लेके आगे बढ़ेंगे, आपका सब हो जाएगा। अब भैया संकीर्ण का क्या हो जाएगा? कहते हैं ना, अरे कलुआ बड़ी संकीर्ण मानसिकता का है, छोटी मानसिकता का, दबी मानसिकता का बालक है, विकीर्ण मानसिकता, बृहद दृष्टिकोण रखने वाला दूरदर्शी मानव है, तो संकीर्ण का विकीर्ण हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो इसके लिए आप विकीर्ण का चुनाव कर लीजिए। लो भाई, यहाँ विकीर्ण हो गया। अब कुटिल का क्या हो जाएगा? कुटिल का सरल हो जाएगा प्यारे बच्चों। कुटिल के लिए आप सरल का इस्तेमाल कर लीजिए, ये विलोम हो गया। कह रहे विलोम शब्द चुनना था। विसर्जन का क्या हो जाएगा? विसर्जन का हो जाएगा आ, आ, जो है अवगाहन। क्या हो जाएगा? अवगाहन। या विसर्जन का हो जाएगा अवगाहन या आवाहन हो जाएगा। अवगाहन या आवाहन हो जाएगा। ये अवगाहन या आवाहन का क्या मतलब होता है सर, ये भी बता दीजिए। तो इसका मतलब होता है डुबकी लगाना, है ना। गंगा जी डुबकी लगाते हैं कि नहीं आप लोग? तो डुबकी लगाना, जैसे कहते हैं ना, ये परीक्षा पार हो जाए फिर तो मैं गंगा नहा लूं, है ना। हाँ, सरल का कुटिल। अब इसमें से आप क्या ही उत्तर चुनोगे, एक बात बताओ, कोई भी उत्तर चुनोगे तो सब गलत होगा, लेकिन फिर भी आप जब चुनना ही चाहते हैं कि कौन सा उत्तर चुने, तो आप किसी एक को यदि चुनना चाहें तो यहाँ पर मैं संकीर्ण का विकीर्ण चुन जो है नहीं चुन सकता, आकर्षण का विकर्षण नहीं चुन सकता, हम इसमें कुटिल चुन सकते हैं, हम इसमें कुटिल का चुनाव कर सकते हैं। अगर आपके आयोग ने इसका उत्तर चुना भी तो वह केवल और केवल सी ही चुन सकता है, हालाँकि है ये भी गलत, लेकिन फिर भी आप एक अर्थ में ये विकल्प चुन सकते हैं। एनटीए इसी का चुनाव करेगा, आप देख लीजिएगा, ये वीडियो रहेगी और कमेंट भी करिएगा बाद में। चलिए नौ नंबर सवाल देखिए क्या कह रहा है। नौ नंबर सवाल, नौ नंबर सवाल कहता है कि निम्नलिखित विकल्पों में आकांक्षा किस शब्द का पर्यायवाची है? आकांक्षा किस शब्द का पर्यायवाची है? कहते हैं ना कि मेरी आकांक्षा है कि ये हो, मेरी आकांक्षा है कि मैं परीक्षा में चयनित हो जाऊँ, सर्वाधिक अंक अर्जित कर ले जाऊँ। तो प्यारे विद्यार्थियों, हाँ प्यारे विद्यार्थियों, अमीय होगा, व्यथा होगा, मनोरथ होगा या विपिन होगा। बताइए विकल्पों में आकांक्षा किस शब्द का पर्यायवाची है? यहीं से कम से कम दस सवाल उठ करके आपके सामने आ जाएँगे।
है ना? हाँ। आकाश पूछ रहे हैं निर्वसन, बेटा आएगा अभी सवाल, काहे इतनी जल्दी में हो? ब्याह में जाना है का? है? इतना परेशान हो, कम से कम संख्या एक हज़ार करो, सब कुछ बता दूँगा। सात आठ सात, सत्रह अट्ठारह पेपर देने जा रहे हो ना, गुणगान करते हुए आओगे। देखो, आकांक्षा किस शब्द का पर्यायवाची है? देखो, अमीय जो है, वो अमृत को कहा जाता है। अमीय जो है प्यारे बच्चों, वो अमृत को कहा जाता है। मनोरथ के लिए हम आकांक्षा का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी मनोरथ, मेरी आकांक्षा, मेरी मनोकामना पूर्ण हो जाए। विपिन मतलब वन, अरण्य या जंगल होता है। वन, अरण्य या जंगल होता है विपिन मतलब। ध्यान से सुनना, वन, अरण्य या जंगल शब्द का इस्तेमाल कह सकते हैं। हाँ हाँ, सांस अटकी है तो बेटा निपट जाओ, क्या कर रहे हो तुम, बिना मतलब का जी रहे हो। दस नंबर सवाल देखो, दुरात्मा में निम्नलिखित में से कौन सा समास है? अब पूरा समास आप लोगों को मैं समझा देता हूं। कितने बच्चे पूरा समास समझना चाहते हो, ईमानदारी से बताओ। कितने बच्चे पूरा का पूरा समास समझना चाहते हो, ईमानदारी से बताओ। निम्नलिखित में से कौन सा समास है? देखो, सम धन आस धन घई प्रत्यय से मिलकर के समास का निर्माण हुआ है। इसमें सम उपसर्ग लगा हुआ है और घई प्रत्यय का इस्तेमाल किया जा रहा है। मूल शब्द इसमें आस है, मूल शब्द आस का इस्तेमाल किया गया है समास में। इसमें क्या हो जाएगा बच्चे बताओ? कर्मधारय, बहुब्रीहि, द्वंद्व और अव्ययी भाव। दुरात्मा। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस प्रश्न के लिए सबसे अच्छा उत्तर मैं आपको चुन के बताता हूं। देखो, पहले तो एक बात बता दूं, जिन्होंने बहुब्रीहि चुना है वो गलत चुने हैं, स्पष्ट समझ लीजिए आप, एकदम साफ साफ शब्दों में सुन लीजिए कि जो लोग बहुब्रीहि चुने हैं वो एकदम गलत है, दूर दूर तक गलत है, कभी सही नहीं हो सकता। आज नहीं, आने वाले सौ सालों बाद भी इसका भी उत्तर नहीं हो सकता। एक बात। दूसरी बात, दुर मतलब होता है, दुर उपसर्ग लगा हुआ है इसमें, दुर्धन आत्मा है ना, दुरात्मा हो जाएगा। यानी दुर मतलब होता है बुरा, बुरा है ना, बुरा, तो बुरा है आत्मा मतलब आत्मा। तो एक बात बताओ, जहाँ पर मैंने आपको बताया था, समझाया था कि भैया समास के अंतर्गत जब मैं बात करूँगा तो मैं आपसे जरूर कहूँगा कि समास के लिए पहले समझिए कि किसके लिए कैसे उत्तर देना हो। जब कभी आप अव्ययी भाव समास पर चर्चा कर रहे होंगे तो आपको परीक्षा में क्या पकड़ना है, मेरी बात गौर से सुनोगे सब कर ले जाओगे, समय दोगे तो सब कर ले जाओगे मेरे भाई, जल्दी आपा करोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, थोड़ा टाइम तो देना पड़ता है मेरे लाल, है। बुरी है जो आत्मा, देखो पढ़ाया मैंने क्लास में बच्चों को चिल्ला चिल्ला भैया, इसलिए कह रहा हूं बच्चे करके आएँगे। इसमें चार बातों का ध्यान दीजिएगा, अव्ययी भाव समास पकड़ना, चार बातें ध्यान दीजिएगा। इसमें पहला पद उपसर्ग होता है, इसमें जो प्रथम पद होता है ना बच्चे, वो प्रथम पद जो होता है, वो उपसर्ग के फॉर्मेट में होता है। पहला पद इसका उपसर्ग होता है और इसका पहला पद प्यारे विद्यार्थियों छोटा होता है। पहला पद प्यारे विद्यार्थियों इसका प्रधान होता है। जब किसी शब्द की द्विरुक्ति हो जाए, किसी शब्द का दोहराव होने लग जाए, जब किसी शब्द का दोहराव होने लग जाए तो ऐसी स्थिति में, दोहराव की स्थिति में, दोहराव की स्थिति में भी कौन सा समास होता है? जब इतनी सारी परिस्थितियाँ बने तो आप बता देना कि समास कोई और नहीं, अव्ययी भाव समास है। समास कोई और नहीं, अव्ययी भाव समास है, जैसे यथा, अपि, ये सारे समास जैसे, ये सब शब्द आ जाएँ, मार देना उठा करके अव्ययी। अब दूसरा देखो ध्यान से, एक होता है बच्चा तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास होता है प्यारे बच्चों, इसी तत्पुरुष समास में तीन बातें ध्यान रखना। एक तो इसमें हो जाता है दूसरा पद प्रधान, आराम से समझते चलो सब समझा दूँगा। इसमें होता है प्यारे बच्चों क्या, दूसरा पद प्रधान, कोई मसला ही नहीं, कोई लड़ाई ही नहीं है। कह रहे हैं कारकों का लोप हो जाता है, जिन समासों में कारकों का लोप हो जाता है, जिन समासों में कारकों का लोप हो जाता है, ऐसे स्थानों को हम प्यारे विद्यार्थियों तत्पुरुष के अंतर्गत रखते हैं। किसके अंतर्गत रखते हैं? तत्पुरुष के अंतर्गत रखते हैं। हम आपसे अपनी बात कर रहे हैं प्यारे विद्यार्थियों। अब देखो अच्छे से समझो, हमने कहा तत्पुरुष तो दूसरा पद प्रधान है तो तत्पुरुष है, कारकों का लोप हो रहा है तो तत्पुरुष है, और इसके साथ ही साथ अगर एक चीज इसमें और हो रही है, क्या हो रहा है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, क्या हो रहा है? दूसरा पद प्रधान हो, कारकों का लोप हो, और इसमें देखो कौन कौन से कारक आते हैं, तो अभी कारक पढ़ा दूँगा तो आप अभी समझ जाओगे। इसमें कर्ता कारक नहीं आता, इसमें संबोधन कारक भी नहीं आता, ये दोनों कारक इसमें नहीं आते, बाकी सभी कारक इसके अंतर्गत आते हैं। तो जब कभी दूसरा पद प्रधान होने की बात आए तो यहाँ पर कारकों का लोप होता हुआ दिखे, जैसे दुर बुरी है जो आत्मा, तो यहाँ पर नहीं हो सकता। अच्छा, अब इसी के बाद मैं तीसरे पे लेके चलूं, देखो एक होता है हमारा द्विगु समास, एक होता है बच्चा हमारा द्विगु समास। अब द्विगु समास कैसे पहचानोगे? एक एक मिनट सारे समासों को दे दोगे तो कभी गलतियाँ नहीं होंगी बच्चे। आप जब बोलिए, जब आप साउंड निकालते हैं दुई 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 जैसा कुछ साउंड निकलता है ना, दो, तो ये दो क्या है? ये दो एक संख्या है प्यारे बच्चों। क्या है? ये दो एक संख्या है। और जब कभी भी किसी समास का पहला पद संख्यावाची हो जाए, जब कभी भी किसी समास का पहला पद संख्यावाची हो जाए, अब देखो पहला पद संख्यावाची हो जाता है तो वहाँ पर जब कभी भी पहला पद किसी संख्या को डिनोट करेगा तो बता दीजिएगा कि समास द्विगु समास होने वाला है, वहाँ पर निश्चित तौर पर द्विगु समास तक।
ठीक है, तो वहाँ दिगु समास होता है। अब अगले पेज पे चलो मेरे लाल, अच्छे से समझ लीजिए पूरे स्ट्रक्चर को मैं समझा देता हूँ। पहला आपको मैंने अव्ययी भाव समास समझा दिया है ना, अव्ययी भाव समास आपने समझ लिया बहुत कायदे में। दूसरा आप क्या समझ रहे हो बेटा, तत्पुरुष समास आप बहुत कायदे से समझ रहे हो। दूसरा आपने तत्पुरुष को समझने पर थोड़ा सा बल दिया। तीसरा आप अभी क्या ना इसी तत्पुरुष के दो रूप हो जाते हैं इधर आकर के, क्या बच्चे, एक आपका जो कर्मधारय है ये इसी का रूप है दरअसल, कोई और नहीं है, और ये जो दिगु है वो भी इसी का रूप है। फिर आपका द्वंद्व समास हो जाता है प्यारे लाल लालियों, और फिर आप यहाँ आकर के बहुव्रीहि समास को थोड़ा सा देख लीजिएगा। अब आओ मैं पूरी बात आपको समझा ही देता हूँ। देखो बेटे, अब यही आपने समझ लिया है, इस पर समय नहीं लगाएँगे। तत्पुरुष आपने समझ लिया, दिगु आपने समझ लिया। द्वंद्व में क्या होता है, दोनों पदों के बीच में योजक चिन्ह लगता है, हम इसी को योजक चिन्ह की संज्ञा देते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, दोनों पदों की प्रधानता होती है इसमें। इसमें क्या होता है, इसमें ना मेरे लाल दोनों ही पद प्रधान होते हैं। जब किसी समास के दोनों पद प्रधान हो जाएँ तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में त्रिनेत्र में कौन सा समास होता है? त्रिनेत्र में प्यारे विद्यार्थियों तीन है नेत्र जिसके, अर्थात भगवान शिव, अर्थात बहुव्रीहि समास हो जाता है। ठीक है ना प्यारे विद्यार्थियों। चलो अब पितरों बेटा संस्कृत का समास है, ठीक है, और बता दो फिर भी पितृ तो पिता के पिता के लिए कहा जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर तुम जो है तत्पुरुष लगा दीजिएगा के पिता, यहाँ पर संबंध तत्पुरुष का बोध हो रहा है। और बताइए, हाँ चलिए अब आ जाइए, चौराहा में द्विगु समास होता है, ठीक है। अब देखो मेरे लाल, दोनों पद प्रधान होते हैं, दोनों पदों की प्रधानता बताई जाती है। इसमें केवल प्रथम प्रधान होता है, इसमें केवल प्रथम प्रधान, दूसरे नंबर पर है इसलिए इसमें द्वितीय प्रधान होता है बच्चे, इसमें द्वितीय दूसरकवा प्रधान होता है। मेरी बात बहुत गौर से सुनना, इतनी काम की बात आपको बताने जा रहा हूँ, गलती मत करना, ध्यान से सुनना मेरी बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात। देखो बेटा, जब कर्मधारय समास की बात आ जाए तो जिस समास का पहला पद विशेषण हो जाए, मेरी बात गौर से सुनना, और दूसरा पद विशेष्य हो जाए, जिस समास का पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो जाए, हम उसे कर्मधारय समास की संज्ञा देंगे। पहला पद विशेषता बताए और दूसरा जिसकी विशेषता बताई जाए। जैसे यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, कर्मधारय समास के लिए आपने कहा दुर आत्मा। अब मेरी बात गौर से सुनना, बुरी है जो आत्मा, आपने क्या कहा, यहाँ पर हम विग्रह करते समय है जो शब्द का प्रयोग करते हैं, ये कर्मधारय समास का उदाहरण हो जाएगा। ध्यान से सुनना, जैसे आपसे कह दिया जाए नील कमल कह दिया जाए, क्या कह दिया जाए प्यारे लाल लालियों, ध्यान सुनिएगा, ये दो शब्द आपको इसमें दिखाई पड़ रहे होंगे, एक नील दिख रहा होगा, एक कमल दिख रहा होगा। अब एक बात बताओ, ये कमल है, ये कैसा है? नीला है। नीला होना किसी भी कमल की विशेषता है। ये हो गया आपका विशेषण। किसकी विशेषता बताई जा रही है? ये हो गया आपका विशेष्य। तो विशेषण विशेष से संबंध होने के कारण यहाँ पर कर्मधारय समास हो जाएगा। अच्छे से समझ लो। हाँ तो संस्कृत में उसमें द्वंद्व होता है, हिंदी और संस्कृत के समासों में अंतर होता है भैया, ठीक है, इसको समझ लीजिए अच्छे से। हाँ, और ये टेट के विद्यार्थी होंगे एक आध दो इसमें जो इस चीजों को पूछ रहे हैं। चलो आप, आप मेरी बात ध्यान से सुनो, ठीक है ना। चलो अब मेरी बात गौर से सुनना मेरे लाल। अब इतना तो हो गया, आप यही पकड़ लिया, तत्पुरुष पकड़ लिया, कर्मधारय पकड़ लिया, द्विगु पकड़ लिया, द्वंद्व पकड़ लिया। जब दोनों पदों को त्यज कर तीसरे अर्थ की प्रधानता हो जाए, दोनों पदों को त्यज कर तीसरे अर्थ की प्रधानता हो जाए, त्यज कर तीसरा अर्थ प्रधान हो जाए, तीसरकवा अर्थ यदि प्रधान होने लग जाए तो वहाँ आप बहुव्रीहि बताते हैं, हर जगह तीसरे अर्थ को नहीं जोड़ा जाता, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से देखिए। हम्म, कर्मधारय और बहुव्रीहि में कंफ्यूजन होता है, ठीक है, चलो कंफ्यूजन दूर कर देते हैं। आओ, कंफ्यूजन होता है ना, देखो हमने आपके सामने कहा पीतांबर, आओ तुम्हारी कंफ्यूजन दूर कर देते हैं। देखो कंफ्यूजन वाले भैया, कर्मधारय और बहुव्रीहि। अब हमारी क्लास में आगामी दो मिनट तक कर्मधारय वर्सेस बहुव्रीहि चलेगा बेटा। आज तुम भी क्या याद करोगे, ज्ञान की गंगा बहा देता हूँ मैं भी तुम्हें। ज्ञान देखना यहाँ से देखो, पीतांबर बे देखो भैया, पीतांबर, और एक पीतांबर मैं यहाँ और लिखे दे रहा हूँ। अब मेरी बात गौर से सुनो, पहले सुग्रीव से देख लेते हैं, वो ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाता है थोड़ा सा। सुग्रीव से देख लीजिए, सुग्रीव से। चलिए मैं दो ठो विग्रह करूँगा, आप यहाँ से देखिएगा, आप यहाँ से देखिएगा, आराम से समझ जाएँगे। पहले एक बार सब लोग शेयर कर लो, मैं अभी बताने चल रहा हूँ कि कैसे एग्जैक्टली कंफर्म हो पाएगा कि यहाँ पर प्यारे बच्चों कर्मधारय है और यहाँ बहुव्रीहि है। दोनों बातों को कैसे कंक्लूड करेंगे ये मैं आपको समझाने चल रहा हूँ। आ जाओ एक बार सब लोग लाइक का बटन दबा दो। पहले इतना ईमानदारी से आपको अच्छे से पढ़ाया जा रहा है, कम से कम इस बात की कद्र करिए थोड़ी, और लाइक का बटन जरूर दबा लीजिए। सब लोग शेयर कर लीजिए। मैंने आपसे ज्यादा संख्या नहीं बोली, केवल एक हजार पार करने को कहा है, और अगर आज आपने पार नहीं किया तो समझ लो हम गुस्सा हो जाएँगे फिर, ये जान लेना है। हाँ, एक हजार पार, और अब की बार हाई कोर्ट पार, बस बहुत बढ़िया। ध्यान से सुनो मेरे लाल, कह रहे सुग्रीव तो सुंदर सुंदर है जो ग्रीवा। मेरी बात ध्यान से सुनना, ग्रीवा मतलब होता है गर्दन। कंफ्यूजन दूर कर दूँगा आज, दो मिनट बने रहिए आप। अगला देखिएगा प्यारे विद्यार्थियों, राजेश चौधरी बेटा कभी जमाने में पढ़ाए थे, शुरुआती जमाने में, ठीक है। चलो निरुपसर्ग है आकाश, तुम स्वर्ग को प्राप्त कर लोगे, इसलिए बता देता हूँ। चलिए चलो बहुत बढ़िया। अब देखो मेरे लाल, कह रहे हैं, कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं मेरे लाल? सुग्रीव, सुंदर है जिसकी गर्दन। एक होता है सुंदर है जिसकी गर्दन, जिसकी गर्दन यानी जिसकी ग्रीवा। अब मेरी बात को गौर से सुनना जरा सा, एक मिनट का टाइम लेना बच्चे। सुंदर है जो ग्रीवा, यानी कि यहाँ विशेष तौर पर हम गर्दन की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर विशेष तौर पर उस गर्दन की बात कर रहे हैं जो सुंदर है। हम उस गर्दन की बात कर रहे हैं जो सुंदर है। बस ध्यान से सुनिए, हम केवल इस गर्दन की बात कर रहे हैं और इसकी विशेषता बता रहे हैं, इसलिए ये वाले में कर्मधारय है। मेरी बात ध्यान से सुनना, ये वाले में कर्मधारय है, इसमें है जो का प्रयोग किया गया है। अब दूसरा वाला ध्यान से समझना, दूसरा वाला जिसकी गर्दन, मैं उस विशेष व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जिसकी गर्दन सुंदर है। मैं उस विशेष व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जिसकी गर्दन सुंदर है, तो हम उसको कह देंगे कि ये बेटा आपका बहुव्रीहि है, ये बेटे आपका बहुव्रीहि है। ऐसे ही बच्चा आपका पीतांबर में भी होता है, पीला है जो अंबर और पीला है जिसका अंबर। आपने क्या कहा? पीला है जो अंबर और पीला है जिसका अंबर। यहाँ से देख लीजिए, दो चीजें निकल करके आती हैं। जैसे कहा जाए पीला है जो अंबर और एक होता है बेटा पीला है जिसका अंबर। एक होता है बच्चे पीला है जिसका अंबर, पीला है जिसका अंबर। तो आप यहाँ पर क्या बताओगे? जो और जिसका। जैसे देखो, जो अंबर, अंबर मतलब होता है बेटे वस्त्र, अंबर मतलब होता है वस्त्र। तो ये केवल उस कपड़े की बात कर रहा है जो पीला है, ये केवल उस वस्त्र की बात कर रहा है, उस कपड़े की बात कर रहा है, उस कपड़े की विशेषता है कि वह पीला है और ऐसी परिस्थिति में वह कर्मधारय है, है? ऐसी परिस्थिति में वह कर्मधारय है। अब मेरी बात सुनिएगा, हम उस वस्त्र वाले की बात कर रहे हैं जिसका वो आदमी जो पीला कपड़ा पहना है, और वो विशेष आदमी जो पीला वस्त्र धारण किए हुए है, उसकी बात कर रहे हैं, इसलिए बेटे यहाँ बहुब्रीही होगा मेरे लाल, वो वहाँ पर बहुब्रीही हो जाएगा, उड़ा दो। अब बताओ किसको समझ में नहीं आया? मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि अब आज आपको पूरी की पूरी प्रॉब्लम दूर कर दी गई होगी। हाँ हाँ, चलिए आओ अब देखो मेरे भाई, तो यहाँ पर दुरात्मा में कर्मधारय लग गया। अगला देखो, आओ इसको पढ़ा जाए, उड़ाया जाए जल्दी से, बहुत तेजी के साथ। अब है, आ जाओ मेरे लाल और करते हैं कमाल। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ करके उस पर आधारित 11 से 15 तक के सवालों का उत्तर करना है। 11 से 15 तक के सवालों का उत्तर करना है, ठीक है। 11 से 15 तक सवालों का, देखो आदमियों की तिजारत करना मूर्खों का काम है, ध्यान से सुनो, बने रहो, पढ़ लोगे काम आ जाएगा, ठीक है बेटे। लाइक करते चलो, शेयर करते चलो, संख्या 1000 पार करनी है गुरु, है हाँ चलो बहुत बढ़िया। दोनों ऑप्शन में हो तो क्या करेंगे, शब्दों के आधार पर चयन करेंगे पुत्र, और क्या करेंगे, हैं। चलिए अब देखिए, आदमियों की तिजारत करना मूर्खों का काम है, सोने और लोहे के बदले मनुष्य को बेचना मना है। आजकल भाप की कलों का दाम तो हजारों रुपए है। यहाँ पर कलों का अर्थ पुर्जों से है, यहाँ पर कलों का अर्थ पुर्जों से है, मतलब कल पुर्जे बोलते हैं ना हम लोग, कल पुर्जा बड़ा महँगा आ रहा है, तो उसके लिए कल पुर्जे शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। चलिए कह रहे हैं, परंतु मनुष्य कौड़ी के सौ बिकते हैं, सोने और चांदी की प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिल सकता। सच्चा आनंद तो मुझे मेरे काम से मिलता है, मुझे अपना काम मिल जाए तो स्वर्ग की प्राप्ति की इच्छा ही नहीं है। कहते हैं मनुष्य पूजा ही, मनुष्य पूजा ही सच्ची ईश्वर पूजा है। मंदिर और गिरजे का क्या में क्या रखा है, ईंट पत्थर चूना कुछ भी कहो, आज से हम अपने ईश्वर की तलाश मंदिर मस्जिद गिरजा और पोथी में न करेंगे। अब तो यही इरादा है कि मनुष्य को अपनी मनुष्य की अनमोल आत्मा में ईश्वर के दर्शन करेंगे। यही आदि है, यही धर्म है, मतलब यही प्रारंभ है, इसी को धर्म कहना चाहिए। कहते हैं मनुष्य के हाथ ही से तो ईश्वर के दर्शन करने वाले निकले हैं, कराने वाले। मनुष्य की मजदूरी को आ, मनुष्य की मजदूरी का तिरस्कार करना नास्तिकता है। बिना काम, बिना मजदूरी, बिना हाथ के कला कौशल के विचार और चिंता किस काम के हैं?
सभी देशों के इतिहास से सिद्ध होता है कि निकम्मे पादरियों, मौलवियों, पंडितों और क्या कह रहे हैं, साधुओं का दान के अन्न पर पला हुआ ईश्वर चिंतन अंत में पाप, आलस्य और भ्रष्टाचार में परिवर्तित हो जाता है। जिन देशों में हाथ और मुँह पर मजदूरी की धूल नहीं पड़ने पाती वे, इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ। चलो जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से भैया, अब देखो, आ जाओ, थोड़ा सा इसको ऊपर लेके चलते हैं। हाँ क्या कह रहा है, ओ हो हो हो, एक मिनट, ये देखो क्या कह रहा है, परिवर्तित हो जाता है। जिन देशों में हाथ और मुँह पर मजदूरी की धूल नहीं पड़ने पाती, वे धर्म और कला कौशल में कभी उन्नति नहीं कर सकते। वे राष्ट्र ही उन्नति नहीं कर सकता जिस राष्ट्र के व्यक्तियों ने वहाँ पर मेहनत के बल पर चीजों को हासिल करने की कसम न खाई हो, मेहनत के बल पर सुबह से रात न हो जाती हो, वो राष्ट्र प्रगति नहीं कर सकता। बड़ा अच्छा हमारे सामने एक आया वो, अब इसको देखते हैं कैसे, देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कल से क्या तात्पर्य है। तो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था, कल पुर्जे से तात्पर्य है। कल मतलब कल पुर्जे बहुत महँगे हो गए हैं, कल मतलब पुर्जा। A answer is the right answer प्यारे विद्यार्थियों। चलिए ये देखिए, अगला देखो मेरे लाल लालियों, अगला देखो, अगला प्रश्न 12 नंबर, सच्ची ईश्वर पूजा क्या है? तो अभी हमने पढ़ा कि सच्ची ईश्वर पूजा मनुष्य पूजा है, मनुष्यों की पूजा ही सच्ची ईश्वर पूजा है, कहा गया है इसमें, कहा गया है इसमें मेरे भाई, सच्ची ईश्वर पूजा मनुष्य पूजा है, क्योंकि भगवान की पूजा करने वालों को भी भगवान ने ही तो जन्म दिया है, इसलिए मनुष्य पूजा ईश्वर पूजा कहलाएगी। C is the right answer. Next देखिएगा, नेक्स्ट तेरह नंबर क्या कहता है कि निम्नलिखित में से मूर्खों का काम क्या है। पहली ही पंक्ति में कहा गया है मूर्खों का काम है क्या, आदमियों की तिजारत करना। तो B is the right answer. मूर्खों का काम है आदमियों की तिजारत करना, ठीक है, उनकी बदनामी करना, बेहयाई करना, बस इसके अलावा और कुछ नहीं। नेक्स्ट चौदह नंबर, निम्नलिखित में से किसकी प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिलता? किसकी? सोना चांदी की प्राप्ति से जीवन में आनंद नहीं आता है, साफ साफ कहा गया है। किसकी प्राप्ति से आता है? जब हमारे हाथ में काम हो, जब हमको अपनी पूरे दिन की ईमानदारी की रोटियाँ मिले, जब हमारे काम को तवज्जो दी जाए, तब हमको ईमानदारी से काम करने का अवसर मिलता है। अगला देखिएगा पंद्रह नंबर सवाल क्या कहता है, किनके बिना कला कौशल और विचार और चिंता व्यर्थ है? बेटे बताएँगे किनके बिना व्यर्थ है, मोटर गाड़ी, सोना, भवन या मजदूरी? तो मजदूरी के बिना ये सब व्यर्थ हैं। अभी हमने यहाँ पर पढ़ा कि सब मजदूरी के बिना व्यर्थ हैं, बेकार हैं।
अगला देखिएगा प्यारे विद्यार्थियों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। जहाँ तेज चलना है वहाँ तेज चलेंगे, जहाँ धीमे चलना है वहाँ धीमे चलेंगे, वहाँ समझेंगे, क्योंकि 17-18 वाले में हमको टॉप करना है। जिस तरह हमारे विद्यार्थियों ने आशुलिपिक और चालक पद के लिए अपना झंडा गाड़ा है, वैसे ही इस बार भी कमाल करके आना है, ठीक है ना? कमाल करके आना है, एकदम वादा करो सबके सब कि सर हाँ इस बार जबरदस्त झंडा गाड़ के आएँगे। आओ बेटा, स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी यदि, स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी यदि, चलिए, स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी यदि, कब स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा कब नहीं होगी? जब अपना काम मिल जाएगा, जब अपना काम मिल जाएगा, प्रतिदिन की मजदूरी मिल जाएगी, तब स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी। ठीक है, स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा तब नहीं होगी। बहुत बढ़िया, क्या बात है, उड़ाते चलो, लगाते चलो, एकदम जबरदस्त। सोलह के बाद सत्रह देखो, परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण बताइए, परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण बताइए, परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण बताइए। बेटा आप में से विशेषण सभी लोग जानते हो क्या होता है या बताना पड़ेगा? ईमानदारी से बता दो, विशेषण कर लोगे कि पढ़ा दें? पाँच मिनट पढ़ा देंगे हम, कर लोगे कि बता दें विशेषण क्या होता है, है? बेटा ये क्लास ग्रुप सी और ग्रुप डी दोनों के लिए खूब दबा के पढ़ो, उड़ा के आना बस। चलो बताओ मेरे लाल, है जल्दी से बताओ क्या करना है, विशेषण कर लोगे कि पढ़ा दें? हाँ, एक मन अनाज जैसे कह दिया जाए, मन अनाज, ठीक है, रोज रोज नहीं, मन अनाज। हम सब भी जो है ना, ये संख्यावाचक है और संख्यावाचक का ही एक रूप होता है, इसमें प्रत्येक बोधक आता है। एक होता है जो प्रत्येक का बोध कराता है, तो ये प्रत्येक बोधक है, ध्यान रखिएगा। सकल संसार जो है समूहवाचक है, ये क्या है? समूहवाचक है। सकल संसार समूहवाचक है। रोज रोज से कोई मतलब नहीं है, रोज रोज में अव्ययी भाव समास जरूर लगा दीजिएगा, परीक्षा में आ जाए तो अव्ययी भाव समास लगा के आ जाना इस वाले पे। अगले पे आ जाओ, देखो बता देते हैं। चलिए लास्ट में विशेषण देख लेंगे, कोई बात नहीं, विशेषण के सवाल हैं, देख लेंगे लास्ट में, परेशान ना हो। कह रहे हैं निम्नलिखित में से गुणवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है, गुणवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है। देखो अगर आप चाहो तो इस सवाल पर भी एफ करवा सकते हो। पूछो कैसे, पूछिए कैसे कि इस सवाल पे भी आप एफ करवा सकते हो, पूछिए कैसे है।
कैसे? है? मैं बताता हूँ कैसे। भैया गुणवाचक विशेषण होता है बेटा, गुणवाचक विशेषण होता है, गुणवाचक सर्वनाम नहीं होता। ठीक है? अब फिर भी अगर आप जानना चाहते हो तो देखो, उचित, हज़ार, प्रशस्त, रंगीला। रंगीला गुणवाचक है, रंगीला गुणवाचक है, अपना मार्ग प्रशस्त कर लिया, गुणवाचक है। उचित बात कह रहे हो कलुआ, गुणवाचक है। कौन नहीं है तो हज़ार नहीं है। हज़ार प्यारे विद्यार्थियों ध्यान से सुन लीजिए, संख्यावाची है, संख्यावाची विशेषण है, ये एक संख्यावाची विशेषण है। एनटीए ने सवाल को कहीं से कॉपी किया है, मैं बताता हूं आपको, एनटीए की गलती बताता हूं। सुन रहे हो अगर कोई एनटीए वासी तो कृपया सुन लीजिए। गुणवाचक सर्वनाम नहीं होता प्रभु, टेस्टिंग एजेंसी वालों, गुणवाचक विशेषण होता है। विकल्प भी विशेषण का ही बनाए हो। अरे भैया इतनी बड़ी बेवकूफी करके कहां जाओगे, कैसे बच पाओगे? चलिए देखिए, कह रहे हैं हज़ार, ये एक संख्यावाची विशेषण है और निश्चित संख्यावाची विशेषण है बच्चों, ये एक निश्चित संख्यावाची विशेषण है। यहां मैं पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूं कि आप नेक्स्ट पेपर कैसे अपीयर करोगे बेस्ट तरीके से, ठीक है। चलिए अब देखिए 19 नंबर सवाल, 19 नंबर सवाल को जरा देखिएगा कायदे से। ये लो गुरु, सवाल तो ऐसे होता है, का समझे हो। सूची एक और सूची दो, दुस्साहस, दुख, दुर्गुण और दुष्कर्म। यहां पर बताइएगा कौन कौन से उपसर्ग लगे पड़े हैं, कौन कौन से उपसर्ग लगे पड़े हैं। रोहन बेटा अगर पहले हो चुका है और तुम बहुत ज्ञानी हो तो चले जाओ, काहे टाइम खराब कर रहे हो अपना। बताओ भैया। बदायूं से। चलिए यहां पर आंसर करेंगे सवाल संख्या के साथ, आपका उत्तर आना चाहिए 19 का आंसर। देखो आप कैसे आंसर करोगे, मैं फिर वही तरीका अपनाने जा रहा हूं मेरे भाई। देखो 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 देखो, कुछ नहीं करना, बस देखो ये दुख है ना, इसमें उपसर्ग क्या लगा देना? दुह लगा देना, ये सबको पता होगा, कुछ आता हो चाहे ना आता हो। बी का चार चेक कर लो, देखो बी का चार कहाँ है, यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, तो तुम आंसर क्या मार दोगे? D for Delhi is the right answer. यही ना मार क्या होगे, है? D for Delhi is the right answer, यही ना मारोगे मेरे भाई। अब अगर तुमको ज्यादा ज्ञान है तो देखो और क्या कर सकते हो। दुस्साहस में दुस उपसर्ग लगा हुआ है भैया, सी में देख लो, सी में दुर्गुण में दुर उपसर्ग लगा हुआ है और उसके बाद दुष्कर्म में दुष उपसर्ग लगा हुआ है। अगर आपसे पूछ ले दुष्कर्म में कौन सा समास है तो क्या बताओगे? दुष्कर्म में यदि समास पूछ लेता तो क्या बताते? दुस्साहस में समास पूछ लेता तो क्या बताते? आओ मैं बताता हूं। दुर्गुण में सब में देख लीजिए, दुष्कर्म तो बुरा है जो कर्म, कर्मधारय समास हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों। और अगर आपसे पूछ लेता दुस्साहस, बुरा है जो साहस, यहां पर भी बेटा आपका कर्मधारय समास ही होता। और सुनो, जब दुर्गुण की बात करें, बुरा है जो गुण, दुर्गुण, यहां पर भी कर्मधारय समास लगा के आना, ये सब आपके सामने है। D is the right answer. अब आप सत्रह अठारह को पेपर देने जा रहे हो, ज्यादा ज्ञान नहीं लगाना उसमें, ज्यादा ज्ञानी जज बनता है, तुमको क्लर्क बनना है, तो भैया अपना दिमाग इस तरह से लगाना जैसे मैंने आंसर दिया है। कम समय में अपना सही उत्तर चुनिए और आगे बढ़िए, दिमाग कम लगाइएगा, ठीक है। अगला देखो, कह रहे हैं बीस नंबर सवाल, निर्वासन शब्द में कौन सा उपसर्ग है? कौन नालायक पूछ रहा था इतनी देर से, बुलाओ उसको जरा। है बीस नंबर सवाल, कह रहे हैं निर्वासन शब्द में कौन सा उपसर्ग है? देखो यहाँ पर कौन सा उपसर्ग इस्तेमाल किया गया है निर्वासन में। निर्वासन में कौन सा उपसर्ग इस्तेमाल किया गया है? कौन था नालायक, अभी सौ बार पूछ रहा था, सांस अटकी पड़ी है गुरुजी, बताए तो ना ऊपर चला जाइए। हैं, चलिए बहुत बढ़िया। अरे वाह, क्या शेर हो तुम तो, एकदम हैवी ड्राइवर निकले गुरु। एक बच्चा केवल सही बता रहा है, उसने लिख रखा है विवेक सर का लाडला, बहुत बढ़िया। देखो बेटा, निरुपसर्ग होगा, जो लोग गलती करके आए हैं डी नहीं होगा, निरुपसर्ग होगा। C is the right answer. कितना भी दिमाग लगा लो लेकिन सही सही होता है, उसमें गलती का अभाव नहीं होता। निर्धन वसन बराबर निर्वासन हो जाएगा, समझ गए? निर्धन वसन, देखो इसमें आ की मात्रा लगी है ना, आप खुद ही समझो। अगर ये निर्वसन होता, निर्वसन होता, ध्यान से सुनो, तब तुम निरुपसर्ग लगाते, ठीक होता।
अभी नहीं है, अभी निरुपसर्ग लगा हुआ है मेरे भाई, अभी निरुपसर्ग लगा हुआ है। देखो कितनी तेज़ी से पलट दिया है सबने अपना उत्तर, डी से सीधा सी। अरे क्यों महोदय, आ की मात्रा लगी है, इसीलिए बहुत कायदे में एकदम समझाया हुआ था कि बेटे आ की मात्रा लगी। एक बात बताओ, जब इस वा को काटोगे तो क्या बनेगा? ऐसे ना बनेगा, एक बात बताओ, है? और ये बनेगा निर धन वसन, है? हाँ चलो, अब गलती हुई है तो हुई है, और ज़्यादातर बच्चों का गलत हुआ ये भी जान लो। देखो कह रहे निराशा शब्द में निम्नलिखित में से कौन सी संधि है? निराशा में इको यणाची दीर्घ है, विसर्ग है, व्यंजन है, बताओ बताओ बेटा। चौराहा समास बताओ। देखो एक आध दो केकड़े जो होते हैं ना, अब इनको चौराहा में समास नहीं पता है, है ना बेटा। चौराहा में चार राहों का समाहार द्विगु समास होता है, ठीक है बेटे। चलो मुझे लगता है कि अब आप धन्य हो गए होगे उत्तर सुन करके। नहीं, संख्या बढ़ाओ सब लोग, पहले तो 800 पार कर दो तुरंत, एकदम लाइक का बटन दबा दीजिए। बहुत तेजी के साथ आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। इसमें व्यंजन संधि नहीं होगी, इसमें विसर्ग संधि लागू होगी मेरे भाई। इसमें संधि कौन सी लगेगी? तो इसमें विसर्ग संधि लागू होगी। कौन सी संधि लगा के आओगे? तो सरकार इसमें विसर्ग संधि लागू होगी। कौन सी संधि है सर? विसर्ग संधि है। कैसे सर? तो इसमें विसर्ग संधि किस प्रकार से है मेरे प्यारे भाई बहनों, समझ लीजिए। निधन आशा बराबर निराशा हो जाएगा, निह धन आशा बराबर निराशा हो जाएगा, निह धन आशा बराबर निराशा हो जाएगा। बहुत सुंदर आप लोग उत्तर कर रहे हो, बड़ा ही जबरदस्त सेशन आपके बीच में आकर के खड़ा हो गया है। बहुत बढ़िया, उड़ाते चलना है, मचाते चलना है, बाज नहीं आना। देखो बेटा फिर से आ गया वैसे ही सवाल, जैसे कि आप लोगों के लिए सरलता का प्रतीक बन जाएगा अब ये क्वेश्चन। देखिए यहाँ सुमेलित करने का काम करना है। अब आप इसको सुमेलित कैसे करोगे? देखो भैया, रंग जमाना, रूह कांपना, मैदान मारना, मुंह फुलाना। देखो बेटा, मैदान मारने का मतलब होता है विजय प्राप्त करना। कहते हैं कलुआ ने मैदान मार लिया, तो सी का चार लगा देना। देखो सी का चार कहां है? यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां भी नहीं है। तो आप एकदम आंख मूंद करके C for Chandigarh is the right answer मारो और निकलो अगले सवाल पे। काहे समय खराब करोगे?
काहे समय खराब करोगे भैया? जब समय है ही नहीं है तो काहे खराब करोगे? हैं? इतना टाइम थोड़ा ही खराब करने के लिए, ठीक है ना बेटा? आराम से मारो उत्तर, निकलो आगे। देखो रंग जमाना, कहते हैं रंग जमाने का मतलब होता है धाक जमाना। देखो अब इसी के अकॉर्डिंग मिला लो आप, एक का दो हो जाएगा धाक जमाना। फिर कहते हैं रूह कांपना, मतलब पुलिस को देख करके कलुआ की रूह कांपने लगी, डरने लग गया, थर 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 कांपने लग गया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। और मुंह फुलाना मतलब अप्रसन्न रहना, मुंह फुलाना मतलब अप्रसन्न रहना, है ना। कहते हैं फूफा हमेशा मुंह फुलाए रहते हैं, बात बात पे मुंह फुला लेते हैं, तो फूफा मुंह फुलाए रहते हैं, तो फूफा जी जो है हमेशा अप्रसन्न रहते हैं, कभी खुश ही नहीं होते, पता नहीं कहाँ है, हैं। देखो तेईस नंबर सवाल, देखो तेईस नंबर सवाल पदबंध से है। पदबंध मतलब होता है बेटा वाक्यांश, इसको अंग्रेजी में कहते हैं फ्रेज, ठीक है। फ्रेज को सॉल्व करना आना चाहिए था। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, इतने सारे फ्रेजेस हैं, बहुत आसान है पकड़ना। केवल वाक्य में लिखे हुए अतिरिक्त चीजों को देख लीजिए। अगर अतिरिक्त चीजें संज्ञा के लिए हैं तो संज्ञा पदबंध, सर्वनाम के लिए है तो सर्वनाम पदबंध, क्रिया के लिए है तो क्रिया पदबंध, और विशेषण के लिए है तो विशेषण पदबंध। वाक्य का वो सार्थक हिस्सा जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, है ना। वाक्य का वो सार्थक हिस्सा जिसमें, वाक्य का वह सार्थक हिस्सा, वह सार्थक हिस्सा जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, क्या? जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, क्या बेटा? जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, जिसमें समापिका क्रिया नहीं होती है, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे ही हम कहते हैं क्या? पदबंध कहते हैं, फ्रेज कहते हैं। बहुत बढ़िया, क्या बात है। संधि पढ़ा दूंगा बेटा, परेशान ना हो, अलग से क्लास ले लूंगा, आज तो पॉसिबल नहीं है, और भी अतिरिक्त कक्षाएं हैं। देखो मेरे भाई, अब आप पकड़ो, आप वहां जाकर बैठिए, जाना क्रिया होता है ना, यहीं से पकड़ लो कि ये क्रिया पदबंध है और यहीं से तुम आंसर पकड़ के मार दो तुरंत। देखो एक नंबर, एक नंबर, देखो क्रिया पदबंध कहां लिखा है, डी। देखो डी का एक कहां मिल रहा है, यहां डी का एक, डी का एक केवल एक जगह पर है, बाकी कहीं नहीं है। मारो A for Allahabad is the right answer, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तुमने कैसे उत्तर पकड़ा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जिस तरह से बता रहा हूं अगर इस तरह से कर पाओगे तो पूरा का पूरा पेपर निकाल दोगे आप, बहुत कायदे से निकाल दोगे। ऐसे देख लो ना, एक नई कार खरीदी है तो कार की विशेषता बता रहा है, ये पक्का विशेषण होगा। ये विशेषण देखो सी का तीन होगा भी यहां पे, समझ गया कि नहीं? ऐसे ही मार सकते हो आप उत्तर, ज्यादा उसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला देखो मेरे भाई, चौबीस नंबर, शब्द का वर्ग किस आधार पर तय किया जाता है? शब्द का वर्ग किस आधार पर तय किया जाता है? अर्थवत्ता के आकार के, स्वरूप के या गुणों के आधार पर बताइएगा। किसके आधार पर? ठीक है बेटा, बता दो जल्दी जल्दी से बता दो मेरे लाल, क्या होने वाला है इसका? शब्द का वर्ग किस आधार पर? तो हमेशा ध्यान रखिएगा, जब बात शब्द की की जाती है तो मैं तीन चार बातें आपके सामने रखने वाला हूँ, गौर से सुनिए। पढ़ा रहा हूँ, कायदे से एकदम पढ़ा दे रहा हूँ, सुनो ध्यान से। अगर आपसे कहा जाए वाक्य की सबसे, भाषा की सबसे छोटी इकाई बता दीजिए, तो देखो भाषा की सबसे छोटी इकाई आप किसको मानते हो? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई आप किसको मानते हो? भाषा की सबसे छोटी इकाई आप ध्वनि को मानते हो। अगर ध्वनि विकल्प में नहीं है, मेरी बात गौर से सुनना, अगर ध्वनि ही विकल्प में नहीं है तो आप ध्वनि की जगह पर किसको चुन लेते हो? वर्ण को चुन लेते हो सबसे छोटी इकाई में। अगर अक्षर है तो अक्षर को चुन लेते हो, इन दोनों में से किसी को चुन लेते हो। अगर मान लीजिए आपसे कहा जाए कि भाषा की, भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई बता दीजिए, सबसे छोटी लिखित इकाई बता दीजिए, तो क्या बताओगे? सबसे छोटी लिखित इकाई बता दीजिए, तो सबसे छोटी लिखित इकाई क्या होती है भैया? तो पक्का वर्ण ही होती है, इसके अलावा कुछ और मत लगा के आना, गलत हो जाएगा। और देखते चलो, मचाते हैं दोस्त आज। फिर क्या कह रहा देखो एक तो हो गया सबसे छोटी इकाई ध्वनि, ध्वनि ना मिले तो वर्ण मार देना, अक्षर मार देना, जो ही मिल जाए वही मार देना। कह रहे हैं सबसे छोटी इकाई लिखित है वो मार देना ये, हाँ ना। अब कहा जाए कि भैया अगर आपसे कहा जाए अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई बताइए, अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई, अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई बता दीजिए, अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई बता दीजिए। तो अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या हो जाएगी? आप शब्द बता देना, क्योंकि यही पूरे अर्थ को बयां करती है। भाषा की सर्वोत्कृष्ट इकाई क्या होती है? भाषा की सर्वोत्कृष्ट इकाई या सबसे बड़ी इकाई क्या होती है? तो भाषा की सबसे बड़ी इकाई अगर आपसे पूछी जा रही है तो वाक्य बता दीजिएगा, बस इससे बड़ी कोई इकाई नहीं होती, ये सब कुछ समाहित किए हुए होता है। तो अब हम बात करते हैं आपसे सवालों पर, तो यहाँ पर आ जाइए, आप बता देंगे अर्थवत्ता के आधार पर, किसके अर्थ के आधार पर शब्द जो है वो तय किया जाता है सबसे बड़ी इकाई के तौर पर। ठीक है मेरे भाई, अर्थ के आधार पर। अगला देखिएगा, वैन सुनया जुबते मधुर बत तब बतबे सुनत न वैन, इसमें कौन सा अलंकार है? इसमें कौन सा अलंकार है? बताइए। मेरे भाई, इसमें कौन सा अलंकार है? बताते चलें, उड़ाते चलें, बहुत बढ़िया आप लोग उत्तर कर रहे हो प्यारे विद्यार्थियों। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को इस तरह से उत्तर करते हुए देख करके। उड़ाते चलिए, संख्या थोड़ा सा बढ़ा दीजिए 800 पार हो जाएगा। आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप थोड़ा सा सपोर्ट करेंगे, बहुत शानदार तरीके से अपनी संख्या थोड़ी सी और बढ़ा दीजिए। एक बार लाइक का बटन दबाते हुए शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों को। बेटा इसमें विरोधाभास है, विरोध का आभास हो रहा है, क्योंकि साफ साफ कहा जा रहा है सुनिया जपते, अब साफ साफ कह रहे कि बैन सुनते और सुनत न बैन में विरोध है। कह रहे बैन सुनते जबते, बैन सुनिया, एक तो सुनिया और फिर सुनत न बैन कह दिया है, तो दोनों में अंतर विरोध है, इसलिए विरोधाभास अलंकार यहां पर विरोधाभास अलंकार हो रहा है। क्या हो रहा है? विरोधाभास। कैसे विरोधाभास कैसे होता है? तो प्यारे विद्यार्थियों, जब कोई बात अपना ही अपोज करती हुई वहां उसी पंक्ति में दिखाई पड़ जाए तो उसको विरोधाभास के अंतर्गत रखा जाता है। यह विरोधाभास के अंतर्गत रखा जाता है। प्यारे बच्चों, दृष्टांत नहीं है, उल्लेख नहीं है, रूपक नहीं है। रूपक में होता क्या है? तो उपमेय में उपमान का रूप दिखाया जाता है, उपमेय में उपमान का रूप दिखाया जाए। तो जब उपमेय में उपमान का रूप दिखाया जाए, उपमान का रूप दिखाया जाए तो वहां पर दिखाएं, तब वहां पर जो है रूपक अलंकार होता है, उपमेय में उपमान का रूप दिखाए जाने पर। यहां पे देखो, लोकोक्तियां छांटिए, मतलब सवाल का लेवल आप देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं, कितना शानदार। लोकोक्तियां छांटने के लिए कह रहा है कि छांटो कि कौन कौन सी लोकोक्ति है। लोक के लिए की गई उक्ति लोकोक्ति होती है, लोक के लिए की गई उक्ति लोकोक्ति होती है। आ, सिंधु महोदय, किसी एक भाग से सर्वाधिक प्रश्न नहीं आ रहे हैं, सारे प्रश्नों को, सारे चैप्टर्स को आयोग टच करके सवाल बना रहा है, किसी एक स्थान से सवाल नहीं बनाए जा रहे, किसी एक स्थान से सवाल नहीं बनाए जा रहे, ध्यान दीजिएगा।
बहुत अच्छे। किसी एक पॉइंट से सवाल नहीं बनाए जा रहे हैं, ऐसे ही चारों ऑप्शन के बारे में आपको समझा दिया जाएगा, परेशान ना होते रहें। कह रहे हैं कि लोकोक्ति चुनना है मेरे भाई आपको, उड़ाते चलो, संख्या 800 से कम नहीं होनी चाहिए, तभी आप, आपको सब कुछ चाहिए और आप कुछ नहीं करना चाहते तो मज़ा ही नहीं आएगा फिर, हैं? <laughs> चलो देखो, कह रहे सांप निगल गया, लकीर पीटते रहे, पानी पानी हो गया, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, कहते हैं मक्खन लगाना या मान न मान मैं तेरा मेहमान। क्या बनना चाहोगे? लोकोक्तियाँ पूछ रहा है ना आपसे बेटा, आप लोकोक्तियों का चुनाव करोगे ना, है? तो देखो ए सी और ई, ये है ए, ये है सी, ये है ई। आप देखोगे ए सी ई कहाँ मिलता है? विकल्प बी में मिलता है। ए सी ई, ये सब की सब आपकी लोकोक्तियाँ हैं। सांप निकल गए, निगल गया, लकीर पीटते रहे, और कह रहे हैं हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और होते हैं, मान न मान मैं तेरा मेहमान। और ये सब लोकोक्ति है, लोकोक्ति है जिस पर मैंने टिक किया है। और ये मुहावरे हैं, पानी पानी हो जाना, मक्खन लगाना, है ना, है ना, उनको देख करके मैं पानी पानी हो गया, है, सैया ने देखा इसे मैं पानी पानी हो गई, याद है भूल गए? तो वो जो है लेखक ये बताना चाहता है इस गाने में कि <laughs> ये मुहावरा है, ये लोकोक्ति नहीं है। A C E is the right answer. अगला देखो मेरे भाई, अगला प्रश्न है 27 नंबर सवाल, ये भी इसी तरह का है, इसको भी सॉल्व करके बताओ। कारक, मैं कारक बता दूँगा आपको पूरा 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 कारक गुरु आ जाइए पढ़ेंगे, पाँच मिनट लगे, पाँच मिनट पूरा कारक खत्म, समझे? चलो अब देखो, करण कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक। एक एक कारक को जरा समझो कायदे में, समझ गए कि नहीं? एक एक कारक को बहुत अच्छे से समझिए, बहुत अच्छे। लोक के लिए की गई उक्ति को लोकोक्ति कहा जाता है, जो जन समाज में साधारणतया बोला जा रहा था और आज हम उसका उपयोग इतना करने लग गए कि वो सिलेबस का हिस्सा बन गया। ठीक है। और जब जन के लिए लच्छेदार बातें की जाएँ, व्यंजना में बातें की जाएँ, तो उसको हम मुहावरा कह देते हैं। ठीक है, हाँ, दबा के शेयर कर दो एक बार जल्दी से, एकदम से रुकना नहीं है एकदम से। हाँ चलो, क्या कह रहा है? कह रहे हैं कर्ता ने कर्म को करण से, आओ तब बता ही देते हैं, पता नहीं कितने कर पाए कितने नहीं कर पाए, ये भी तो है ना। देखो बेटा, कारक, कारक है ये। देखो बेटा, इस कारक के साथ जो चिन्ह लगता है, मेरी बात गौर से सुनना, इस कारक के साथ जो चिन्ह लगता है, इस कारक के साथ लगने वाले चिन्ह को हम परसर्ग की संज्ञा देते हैं। इस कारक के साथ लगने वाले चिन्ह को हम परसर्ग की संज्ञा देते हैं। क्या किसकी संज्ञा देते हैं? परसर्ग की संज्ञा देते हैं। इस कारक के साथ जो चिन्ह लगता है। कारक होते कितने हैं? तो बेटा एक तो आप संस्कृत में देखते हो, माफ़ी चाहूँगा, एक तो आप संस्कृत में देखते हो, है ना, और एक आप हिंदी में देखते हो कि कारक कितने होते हैं। एक आप हिंदी में देखते हो कि कारक कितने होते हैं, एक संस्कृत में देखते हो। कौन कौन से होते हैं? कारक होता क्या है? तो जिसका क्रिया से सीधा संबंध होता है वही कारक होता है। क्रिया से जिसका सीधा संबंध होता है, क्रिया से जिसका सीधा संबंध होता है वही कारक होता है। अगर क्रिया से तुम्हारा सीधा संबंध है तो तुम कारक हो। समझ गए कि नहीं? क्रिया से सीधा संबंध होने पर हम उसे कारक की संज्ञा देते हैं। कारक क्या होता है? क्रिया से जब सीधा संबंध दर्शाया जाए तो वहाँ कारक लग जाता है। जैसे क्या कहते हैं, कारक कौन कौन से हैं भाई साहब, जरा बताएँ। तो उसके लिए कहा जाता है कर्ता कर्म च करणा संप्रदान तथैव च अपादानाधिकरणे इत्याहुकारकाणि षट। अब देखो एक एक बात मैंने आपको बता दिया, कर्ता कर्म च करणा संप्रदान तथैव च अपादानाधिकरणे, अपादान और अधिकरण दोनों मिलकर के दीर्घ लग रहा है। अपादानाधिकरणे, अपादान और अधिकरण, कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान अधिकरण, ये संस्कृत में छह हो गए। और हिंदी में जब आते हो तो इसी में दो ठौर मिल जाते हैं। कौन कौन से मिल जाते हैं? संबंध मिल जाता है तुम्हारा, एक तो संबंध और एक मिल जाता है गुरु आपका संबोधन, एक आपका मिल जाता है संबोधन। अब इन सब के साथ लगता क्या है? इन सब के साथ गुरुजी क्या लगता है? कर्ता जो होता है वो क्रिया को करता है, मतलब क्रिया को क्रियान्वित करता है, क्रिया को क्रियान्वित करता है। तो जो क्रिया को क्रियान्वित करे वही करता है। कर्ता के साथ लगता है ने, कर्ता ने। अब कर्म को, कर्म को, फिर करण से, करण के साथ से लगता है। ये वाला जो से लगता है प्यारे बच्चों, ये जुड़ने के लिए लगता है। ये करण के साथ लगने वाला से जुड़ाव को प्रदर्शित करता है, जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। समझ गए ना? दो लोगों को जोड़ने के संबंध में करण से लगता है। और संप्रदान किसी को कुछ देने के लिए, किसी को कुछ देने के लिए, किसी को कुछ देने के लिए संप्रदान लग, लगता है। किसी को कुछ देने के क्षेत्र में, देने के लिए हम संप्रदान का प्रयोग करते हैं। संप्रदान को या संप्रदान के लिए का इस्तेमाल किया जाता है। संप्रदान को या संप्रदान के लिए का इस्तेमाल किया जाता है। अपादान के साथ भी से लगता है, परंतु ये अलग होने के परिप्रेक्ष्य में लगता है। आप दो जगह से देख करके बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। इन दोनों से का मतलब समझ लीजिए। जब हम इधर से लगाते हैं तो ये अलगाव प्रदर्शित करता है, एक अलगाव प्रदर्शित करता है, और यहाँ पर करण के साथ जो से लगता है वो जुड़ने के परिप्रेक्ष्य में लगता है। अधिकरण के साथ क्या करते हैं, में, प, पर का इस्तेमाल करते हैं। अधिकरण क्या करता है, क्रिया के आधार को प्रदर्शित करता है, क्रिया के आधार को प्रदर्शित करता है। क्या करता है, क्रिया के आधार को प्रदर्शित करता है। जैसे अंग्रेजी में इन और ऑन पढ़ते थे, जैसे किताब मेज पर रखी है, आपसे कहा गया किताब मेज पर रखी है, ध्यान सुनना, किताब मेज पर रखी है, तो यहाँ पर मेज पर रखी है, ये जो पर है ये क्रिया का आधार है। कहाँ रखी है, पर रखी है, क्रिया के आधार का बोध होता है, तो वहाँ पर हम अधिकरण लगा देते हैं। संबंध दो लोगों को जोड़ने जानने के लिए का के की मा मे मी रा रे री का इस्तेमाल होता है। संबोधन जब हम किसी को बुलाते हैं तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे हे, अरे, अहो, अजी, इन सब का प्रयोग किया जाता है। हे, अरे, अहो, अजी या किसी का नाम इत्यादि प्रयोग करने के क्षेत्र में हम इन सबको मैंने समझा दिया जहां जहां से प्रश्न बन सकता है। कर्ता क्रिया को क्रियान्वित करेगा, कर्ता को छोड़ करके उसका प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे कर्म कहते हैं। करण क्या होता है? करण मतलब होता है साधन। ध्यान से सुन लीजिए, साधन होता है। करण क्या होता है? साधन होता है। जैसे शिक्षक ने कलुआ को बैट से मारा, किससे मारा? बैट से मारा, लाठी से मारा, तो मारने के लिए किसका? जैसे कहा कि भारतीय सेनाओं ने चीनी सेनाओं को लाठी से मारा, तो लाठी से मारना करण है। लाठी से किससे? लाठी से, तो वहाँ पर से का इस्तेमाल भी किया गया है। किससे? लाठी से, क्योंकि यह क्या करता है? साधन है। क्रिया करने के लिए जिस साधन का इस्तेमाल किया जाता है वो करण है। मैं लिख भी देता हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। क्रिया करने हेतु जिस साधन का इस्तेमाल किया जाता है, क्रिया करने हेतु जिस साधन का इस्तेमाल किया जाता है, साधन का प्रयोग हो, जिस साधन का प्रयोग हो वो करण है प्यारे बच्चों, उसी को करण कहा जाता है। हो गया।
हाँ मैंने उसकी मुंडी नारियल से फोड़ी, बहुत बढ़िया, क्या बात है। ठीक है ना? चलिए, अब उम्मीद करते हैं कि आप मामला समझ गए हैं, अब आप आंसर कर देंगे। तो देखो, करण से साधन देखो, माँ ने मजदूर को पैसे दिए। अब भैया जहाँ पर कुछ लेने देने की बात आ जाए, खिलौने को फेंकता, यात्री से चलता, हाथ से फल, देखो यहाँ पर लेने देने की बात आई है, मजदूर को पैसे देने की बात आई है। देखो क्या होना चाहिए, संप्रदान के लिए होता है, सी का एक नंबर लागू होगा कि नहीं होगा, बोलो। सी का एक नंबर होगा कि नहीं होगा बताओ। सी का एक नंबर देखो कहाँ पर है, सी का एक नंबर दो जगह पर है, तो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यानी कि इससे नहीं पकड़ में आएगा। करण से हो, अब करण से कर्म को, किसको, खिलौने को फेंकता है, कर्म को फेंकता है, यानी कर्म को। देखो बी का चार कहाँ दिख रहा है, बी का चार यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, लो मामला यहाँ भी सपाट, यहाँ भी काम नहीं बनेगा। ए का तीन, ए का दो, एक करण पकड़ लिया जाए तो काम हो जाएगा। तो हाथ से फल खाता है, किससे, हाथ से फल खाता है। अब यहाँ देखोगे तो दो नंबर, यानी डी से हमारा काम हो जाएगा, डी से हम अपना काम कर लेंगे। इस तरह से आपको मामला पकड़ना पड़ता है। करण से, किससे, हाथ से फल खाता है, साधन का पता चल गया, यहाँ से काम हो जाएगा। माध्यम का पता चल गया, यहाँ पर काम हो जाएगा। अब देखो एक बचा क्या, अपादान से। अपादान ये क्रिया के आधार का बोध कराता है। अपादान क्या करता है, क्रिया के आधार का बोध कराता है। अभी न पढ़ाया, क्रिया के आधार का बोध कौन कराता है। अपादान से अलग होने के लिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, गाड़ी से कूदा ना तो ये अधिकरण नहीं है, अपादान है, तो ये अलग होने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अलग होने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप देख रहे हैं गाड़ी से कूद के अलग हो गया, मर मुरा गया हो तो नहीं पता, जिंदा होगा तो सुन रहा होगा कि हाँ हम अपादान हैं। तो D is the right answer. अगले पे चलते हैं, उड़ाते हैं गुरु, अब तेज तेज चलते हैं, ठीक है। अट्ठाईस देखो, किस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। अब यही नहीं बतावा कि जो द्वंद्व समास होता है इसके बीच में योजक चिन्ह भी लगता है, देखो योजक चिन्ह भी है और दोनों पद प्रधान भी होते हैं इसके। तो जिस समास के दोनों पद प्रधान हो और दोनों पदों के बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसी को हम प्यारे बच्चों द्वंद्व समास की संज्ञा देते हैं। अगला देखिएगा, कह रहा है निम्नलिखित विकल्पों में निपात बता दीजिएगा। हमने निपात भी पढ़ा दिया। देखो अथवा क्योंकि और छोड़ दो, राम ने ही रावण को मारा है, भैया मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा, मुझसे ही तुम्हें विवाह करना पड़ेगा। ये सारे शब्द आप क्या कहते हैं, क्या कहते हैं प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर निपात है।
हैं? निपात है, समझ गए कि नहीं? अब अगला देखो प्यारे लाल लालियों, अगला देखो तीस नंबर का कहता है, रिश्वतखोर होने के कारण वह पकड़ा गया। तो रिश्वतखोर होने के कारण वह पकड़ा गया। संयुक्त वाक्य में बदल दीजिए। इसको संयुक्त में बदल दीजिए गुरु, बदलिए। देख, हमने आपको बताया था कि अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर वाक्यों के भेद होते हैं। और यहाँ पर हमने आपको सरल वाक्य पढ़ाया था, संयुक्त वाक्य पढ़ाया था और मिश्र वाक्य पढ़ाया था। मतलब सरला जी, संयुक्ता जी और मिश्रा जी, पढ़ा याद है ना? है? जिस वाक्य में एक उद्देश्य और एक ही विधेय होता है, ध्यान सुनना, एक उद्देश्य और एक ही विधेय होता है, एक ही विधेय होता है। अब बहुत कम समय है तो एक लाइन में ऐसा समझ लीजिए कि सरल वाक्य उस वाक्य को कहते हैं, सरल वाक्य उस वाक्य को कहते हैं जिसमें एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट, यानी कि एक सब्जेक्ट और केवल और केवल एक ही ऑब्जेक्ट आपको दिखेगा, तो वहाँ पर प्यारे विद्यार्थियों हम सरल वाक्य कह देंगे। लेकिन संयुक्त के लिए हम क्या करते हैं, ध्यान रखिएगा, एक एक फ़िल्म आपने देखी होगी पार्टनर, एक फ़िल्म आपने देखी होगी पार्टनर, उसमें एक गाना है, कहते हैं लेकिन किंतु परंतु बंधु तेरा क्या हाल है, और तू तो बेहाल है गुरु, एकदम ही बेहाल है। तो भैया सुनो, हम उसको समझा दिए हैं कि भैया जब संयुक्ता जी आएँगी तो संयुक्ता जी कहेंगी लेकिन किंतु परंतु, लेकिन किंतु परंतु, इसलिए, अथवा, है ना, ये सारी अतः, अतः, ये सारी चीजें अगर कहीं पर आ जाएँ तो आप मार देना कि वो तुरंत के तुरंत संयुक्त होगा। तो वो रिश्वतखोर था, D for Delhi is the right answer, इसलिए रगड़ा गया। समझ गए जी? चलिए बहुत बढ़िया, समझ गए ना, आप गलती नहीं करोगे ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। 31 नंबर देख लीजिए, कह रहे सिपाही को देखते ही चोर भाग गए, सिपाही को देखते ही चोर डैश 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 गए।
वाक्य के लिए मुहावरे के सही विकल्प का समूह चुनिएगा। भीगी बिल्ली बन गए, नौ दो ग्यारह हो गए, होश उड़ गए, दबे पांव चल दिए। ये बात बिल्कुल ठीक है। चोर को देख करके भीगी बिल्ली बन जाएंगे। ओ भीगी बिल्ली डर रही, कांप रही, ठंडी के पानी से नहा ली, एकदम ठंडा ठंडा पानी, बर्फ मिला, मरी नहीं है बस वो बिल्ली। उसी तरह एकदम चोर की हालत हो जाएगी, साहब हमको नहीं किए, हमको न पकड़िए, हमने कोई गलती नहीं की, ऐसे करेगा। फिर कह रहे हैं नौ दो ग्यारह हो गए, यानी भाग गए। क्या हो गए? नौ दो ग्यारह हो गए, भाग खड़े हुए। फिर क्या हुआ? उनके होश उड़ गए, दिमाग काम नहीं कर रहा है गुरु, है ना। अब फिर कहते हैं दबे पांव चलने लग गए, लुकाए छिपाए भाग गए एकदम भैया, लुकाए गए एकदम से, क्या वहां पकड़ ले जाए, बहुत कूटे डंडा डंडा बेल्टन बेल्ट सुताए दे एकदम से। कह रहे फूले नहीं समाना, ये नहीं होगा बेटा, ये तो जैसे कलुआ श्यामा को देख करके फूले नहीं समाता है ना, प्रेम मोहब्बत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब अगर चोर पुलिस को देख के फूले नहीं समाएगा तो वो समय चला गया है, है ना। बीजेपी की सरकार है गुरु, अभी काम नहीं हो सकता। A B C D is the right answer. देखो कहां है ए बी सी डी, यह है डी नंबर, लुकान बैठा है डी वाला एकदम सही। A B C D right answer, एकदम उड़ाते चलो, बहुत बढ़िया पकड़ा तुमने गुरु। इकतीस बार बत्तीस देखो, कह रहे हैं रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। का कह रहे हैं भैया, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? श्लेष, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण, यमक। समझ गए? बताओ एकदम जबरदस्त तरीके से। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सोन, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। कहते हैं यहां पर कि ये मोती के लिए, मानुष मनुष्य के लिए, चून यानी कि आटा या चूने के लिए, मोती के परिप्रेक्ष्य में चमक के लिए आया है ये पानी, चमक के लिए आया है। मनुष्य के परिप्रेक्ष्य में इज्जत के लिए आया है, इज्जत, अगर इज्जत चली गई तो सब चला गया। कहते हैं चून यानी कि चूने के लिए या फिर आटे के लिए इसका इस्तेमाल मिलता है अलग-अलग जगहों पर। यहां पर पानी का अर्थ पानी ही है, जल है, इसलिए इसके तीन अर्थ निकलते हैं। और मैंने आपको कायदे से समझाया था कि शब्द एक अर्थ अनेक वही है श्लेष। गुरु क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना, शब्द एक अर्थ अनेक वही है श्लेष, शब्द एक अर्थ अनेक वही है श्लेष। अरे लिख भाई, ए बक। शब्द एक अर्थ अनेक वही है श्लेष। क्या है श्लेष भैया? शब्द एक अर्थ अनेक, वही है श्लेष। श्लेष अलंकार कब होता है? जब एक ही शब्द के एक से अधिक अर्थ निकलते हैं। शब्द की आवृत्ति होगी या नहीं होगी ये हमारे हाथ में नहीं होता है। हम्म चलिए, बहुत सुंदर। क्या उड़ाया गुरु, ए वाला जो लोग करके आए हैं वो ठीक किए हैं, बाकी लोग अपने ऊपर विचार करेंगे। ठीक है, विचार करिए कि आपने कहां लीपा, कैसे लीपा। बहुत बढ़िया। <laughs> बहुत बढ़िया, क्या बात है। तैंतीस नंबर, चुटकुला सुनने पर मीरा बहुत हंसी, इस वाक्य में क्रिया विशेषण बताइए। मैं लास्ट में आपको क्रिया विशेषण भी पढ़ा के जाऊंगा, परेशान मत हो। आज एकदम गदगद हो जाओगे तुम खुशी से। तुम भी क्या याद करोगे, एक भाई मिला था गुरु, चुटकुला सुनने पर मीना बहुत हंसी। अब बताओ इसमें स्थान है क्या? नहीं है ना। इसमें काल है क्या? नहीं है ना। इसमें परिमाण है क्या? नहीं है ना। ये रीति है। परिमाण तब लगता है गुरुजी जब मापतौल होती है। क्या होता है भैया? जब मापतौल होती है तो परिमाण लगता है, जब समय बताए तो काल लगता है, और जब स्थान बताए तो स्थान लगता है। ठीक है, इस तरह से आप इसका उत्तर करते हैं। लगे ना? बहुत बढ़िया। चलिए, बहुत सुंदर। तो यहां पर रीति है। देखो, कह रहे रिक्त स्थान की पूर्ति करन खातिन करो, जल्दी से रिक्त स्थान की पूर्ति कर दो। कल हमारा अपने नए घर में का होता है? गृह प्रवेश होता है। नए घर में क्या करते हैं हम? गृह प्रवेश न करते हैं जी, है? इतना सरला सवाल पूछा तब भी न कर पाओ तो बेकार है गुरु तब तो, है? कह रहे हैं हमारे नए घर में गृह प्रवेश, निकेतन, आलय, भवन। बात बताओ जरा सा, जब कह रहे भवन बहुत बड़ा, उसमें प्रवेश होता है, नए घर में गृह प्रवेश होता है भैया, ये हो जाएगा A is the right answer. देखो परीक्षक कैसे दिमाग के साथ खेल रहा है, हैं? देख रहा है ना विनोद, कैसे एनटीए हमारे दिमाग के साथ खेल के हमको गंभीर बना रहा है। आइए पैंतीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से बादल का पर्यायवाची नहीं है। कह रहे हैं निम्नलिखित में से बादल का पर्यायवाची नहीं है। जलद, जलज, वारिद, जलधर। मेरे भाई ध्यान सुनना, कायदे से बता दे रहा हूं, अच्छे समझ लो, कभी गलती नहीं होगी, है, कभी गलती नहीं होगी। बहुत अच्छे, क्या बताओ, देखो जलद, देखो मैं समझा देता हूं तुमको, तुम भी क्या याद करोगे। जल के साथ क्या क्या लगा देते हैं, देखो जलद, जलध, जलज। आओ मैया, जब कह दिया जाए क्या कहते हैं जलद, तो जल को द मतलब होता है देने वाला, द मतलब होता है देने वाला, धा मतलब होता है धारण करने वाला, धारण करने वाला, धा मतलब धारण करने वाला, जा मतलब जन्म लेने वाला। तीन मतलब आपको समझा देता हूं, कभी गलती नहीं करोगे मेरे लाल, ये समझ लेना कायदे से एकदम अच्छे से। बहुत बढ़िया। हाँ, जलद, जल को देने वाला यानी बादल। जल कौन देता है गुरु? बादल। खूब मां बिजोरे बारिश कराए दे भैया, एकदम बिजोर बारिश। अब कह रहे हैं जलद, जलद मतलब होता है जल को धारण करने वाला। कौन धारण करता है? समुद्र धारण करता है जल को, ये समुद्र हो जाएगा। कौन धारण करता है? समुद्र महोदय धारण करते हैं। जलज, जल में जन्म लेने वाला। कौन जन्म लेता है? कमल। तीन कहानी समझ लो, कभी गड़बड़ी मत करना, सारी चीजें आप कर ले जाओगे। अब आओ फिर इधर आ जाओ, अपने सवाल पे आ जाओ। है बहुत उछल लिए। जलधर, वारिद, जलज और जलद। कह रहे हैं बादल का नहीं है, जल को देने वाला बादल होता है, जलज नहीं होता है। जल में जन्म लेने वाला कमल होता है बेटा, कमल होता है। जल में जन्म लेने वाला कमल होता है। B is the right answer प्यारे बच्चों, B is the right answer. बहुत बढ़िया। अगला सवाल 36 नंबर, वर्तमान काल के उदाहरण बताए दो। सब वर्तमान काल को चुन लीजिएगा। मैं जा रहा हूं, ये तो पक्का वर्तमान है। मैं बस स्टेशन पहुंचने वाला हूं, ये भी काम वर्तमान में हो ही रहा है। वह तुरंत ही तो गया, शायद वह पहुंच गया, रमेश कल आया। अब ये दो तो तुरंत पकड़ लोगे, देख लो यहीं से पकड़ लो, A B A B A B, ये वाला नहीं होगा, पहले ही काट दो। अब यहां से तुम्हें पकड़ना पड़ेगा गुरु, अब यहां से आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ क्या बता रहे हो? ए बी डी 35 का बी, 36 का बताओ भैया, 36 नंबर सवाल के लिए उत्तर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 36 के लिए सही उत्तर चुनेंगे सभी प्यारे भाई बहन, उड़ाते चलेंगे। बहुत तेजी के साथ कमेंट करो भाई, आंसर करो, कहां हो तुम लोग हैं? हाँ बहुत बढ़िया, टीना जी कह रही है ए और बी, बस। अरे भैया एक ही ना उत्तर होगा, दो तो नहीं ना हो सकता जी, हैं? दो नहीं ना होता बेटे, एक ही होता है, दो उत्तर नहीं ना हो सकता, एक ही होगा भाई। बताइए, एक ही बताना है आपको। ए बी डी, बहुत अच्छे, ए बी बेटा यहाँ B is the right answer प्यारे बच्चों, केवल ए बी डी होगा, ए बी डी होगा। शायद वह पहुँच गया। यहाँ पर भी संभावना जताई जा रही है वर्तमान में काम करने के लिए। ठीक है, तुरंत ही तो गया है, ये भी संभाव जो संभाव्य वर्तमान है। ठीक है, चलो सही है। अगला आ जाओ, अगले पे आ जाओ, सैंतीस पे आ जाओ। आयात का दस से पंद्रह मिनट कह रहे हैं, आयात का सही विलोम दिए गए विकल्पों से चुनिए। आयात का क्या हो जाएगा बेटे? तो आप कहोगे सरकार आयात का विलोम निर्यात बता दी जाए, क्या दिक्कत है? हाँ, आयात का निर्यात कर दिया जाए, आयात हो रहा है, निर्यात हो रहा है, आयात हो रहा है, निर्यात हो रहा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला देखिए अड़तीस नंबर, वाक्य में प्रयोग किए जाने वाला शब्द क्या कहलाता है? वाक्य, स्वर, व्यंजन या पद। लो, वाक्य में प्रयोग किया जाता है तो उस शब्द को हम पद की संज्ञा देते हैं, ये पद हो जाता है। अड़तीस के बाद उनतालीस नंबर देखिएगा क्या कह रहा है। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित विशेषण को जरा समझिएगा। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित विशेषण को बताइए। मुझे शेर भर दूध चाहिए। अब शेर भर का मतलब ये नहीं होता है कि एक ठो शेर ले आओ घर में और उसमें भर दो दूध, है, ऐसा नहीं होगा शेर भर दूध का मतलब, समझ गए कि नहीं? शेर भर दूध का मतलब होता है एक मापन यंत्र, मापक के तौर पर इसको तैयार किया गया है। शेर मतलब मापन के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है, समझ गए? ये एक मापक के तौर पर प्रयोग में लाया गया है, ठीक है, ये एक मापक है शेर भर, समझ गए, शेर भर। इसलिए यहाँ पर प्यारे विद्यार्थियों ये परिमाण का बोध करा रहा है। और ये परिमाण कैसा परिमाण है? ये एक निश्चित परिमाण है। मेरे भाई ध्यान से सुन लेना, ये एक निश्चित परिमाण है, ये एक मापतौल का बोध करा रहा है। क्या कर रहा है? यह एक मापतौल का बोध कराने वाला है। ये मापतौल कैसे करा रहा है? देखो परिमाण जहाँ नहीं है काट दो, संख्या नहीं है, संख्या नहीं है, है तो परिमाण, और निश्चित है, अनिश्चित भी नहीं है। C is the right answer. ऐसे आंसर मारोगे आप सही करके आओगे, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर भी आपको मापतौल दिखे मार दो एकदम सही सही। चालीस नंबर, निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित संज्ञा शब्द के स्थान पर आने वाले सही सर्वनाम शब्द के विकल्प छांटिए। राघव को राघव के लिए किताब लाई, राघव की बहन राघव के लिए, तो राघव की बहन उसके लिए किताब लाई, उसके लिए किताब लाई, बात खत्म, लगा दो उसके लिए। एक सर्वनाम ही तो सेट करना था। प्रैक्टिस सेट में मैंने आपको ये चीजें करवाया है, अच्छे से आपके पास ये सेट उपलब्ध भी है, आप कर ले जाओगे, कोई दुख नहीं है, मसला ही नहीं है कोई। देखो पक्षी का पर्यायवाची नहीं है। देखो मेरे लाल कह रहे हैं नभकर, बिहग, पखेरु और द्विज।
पक्षी का पर्यायवाची नहीं है। बताइए कौन पक्षी का पर्याय नहीं है मेरे लाल लालियों? यहाँ पर उत्तर करिएगा। संख्या बढ़ाते चलिए, उड़ाते चलिए प्यारे विद्यार्थियों। बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हो, बहुत सुंदर उत्तर कर रहे हो और सभी मेरे प्यारे भाई बहनों को अग्रिम बधाइयाँ हैं आपकी परीक्षाओं के लिए। जितना भी टारगेट ऑन से बन पड़ा, जितना भी आपके भाई से बन पड़ा, आपके भाई से जितना भी हो पाया सब करके दे दिया है, सारी चीजें पढ़ा दिया है, सारा ज्ञान उड़ेल के रख दिया है। बस देखो मां सरस्वती कैसे कृपा करती है। ठीक है मेरे भाई, कह रहे हैं पक्षी का पर्याय नहीं है। नभकर, बिहग और पखेरु ये सब पक्षी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन द्विज का अर्थ प्यारे विद्यार्थियों ब्राह्मण होता है, दो बार जन्म लेने वाला द्विज कहलाता है। विशेषण के तौर पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं, दो बार जन्म लेने वाला। क्या बोलते हैं बच्चे? दो बार जन्म लेने वाला द्विज होता है, दो बार जन्म लेने वाला। आंसर मार देना, गलत नहीं होगा। इकतालीस के बाद बयालीस देखो, देखो बयालीस, बयालीस नंबर क्या है भैया? उपसर्ग शब्द का उचित मिलान करिए, सूची एक और सूची दो बताइए। कह रहे हैं अन, अनु, अन और अव, यहाँ पर अवगुण, अनेक, अंशान और अनुवाद। ये उपसर्ग आपको मिलाने, उपसर्ग आप समझते हो कि नहीं समझते? आपको उपसर्ग समझ में आता है कि नहीं आता? उपसर्ग के आधार पर आप इसका उत्तर करोगे, उपसर्ग के आधार पर आप इसका उत्तर करोगे भैया, तो उपसर्ग के आधार पर कैसे उत्तर कर पाएँगे सरकार? हम तो समझ में आवे हैं उपसर्ग का होता है और प्रत्यय का होता है भैया। तो देखो उपसर्ग और प्रत्यय का होता है प्रभु, एक एक मिनट का टाइम ले लीजिएगा, समय नहीं जाया करेंगे। उपसर्ग ये एक शब्दांश है प्यारे लाल लालियों, ये भी एक शब्दांश है। प से प्रत्यय होता है बेटा, ये भी एक शब्दांश है, इसको भी हम शब्दांश के तौर पर देखते हैं और ये साथ ही साथ शब्दांत भी है। प्यारे बच्चों ध्यान से सुनना मेरी बात एक मिनट के लिए। भैया वो शब्दांश जो किसी शब्द के आगे लग जाए, क्या करता है ये? शब्द के आगे लगता है और मूल शब्द के आगे लगता है। किसके आगे लगता है? तो बेटे मूल शब्द के आगे लगता है। कुछ ना समझ में आए तो प से प्रत्यय, प से पीछे याद रखना। मूल शब्द के पीछे लग जाए तो प्रत्यय हो जाता है। मूल शब्द के पीछे, अगर मूल शब्द के पीछे कोई चीज लग जाती है तो वो हो जाती है प्रत्यय। मूल शब्द के पीछे लग जाए तो वो हो जाता है प्रत्यय। आपको मूल शब्द के साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी।
मूल शब्द के साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखो मेरे भाई, इस मूल शब्द के साथ छेड़खानी ना करके काम करना पड़े, कैसे करोगे बताओ। अनु उपसर्ग, वाद में अनु लगा दिया गया, बी का चार नंबर आपको ठीक लगा तो बी का चार आप खोजने निकल पड़े, और यहीं से आपका सही उत्तर भी यहीं से मिलेगा, आप देख लीजिएगा, आपका सही उत्तर आपको यहीं से मिलेगा। अब देखो बी का चार आपको डी में मिल रहा है, और कहीं मिल रहा नहीं मिल रहा, सारे विकल्प काट दो, यही उत्तर मार दो, आगे बढ़ जाओ। और देखना चाहते हो तो अनुपसर्ग अनजान में इस्तेमाल किया गया, अनजान, और अनुपसर्ग अनेक में इस्तेमाल किया गया है, अनेक हो जाएगा, प्लीज ठीक कर लीजिएगा, अनेक कर लीजिएगा। अन यानी सी का दो हो जाएगा और डी का अवगुण में अव उपसर्ग इस्तेमाल किया गया है। मूल शब्द के साथ ध्यान रखिएगा बेटा। पखेरु पक्षी का है, हमसे नहीं है पूछ रहा है ना बेटे, सवाल तो पढ़ लो, है सवाल तो पढ़ लो मेरे भाई। हमसे पूछ रहा है कि पक्षी का पर्याय नहीं है, हमने द्विज बताया, द्विज पक्षी का पर्याय नहीं होता, द्विज ब्राह्मण का पर्याय होता है, द्विज का तात्पर्य होता है भगवान श्री गणेश, दो बार जन्म लेने वाला। ठीक है, आओ अगले पे आ जाओ, तिरालीस नंबर, शिकारी। शिकारी के लिए, शिकारी के लिए उचित प्रत्यय बताइए। मैंने फिर बताया, प से प्रत्यय और प से पीछे याद रखना बेटा। बस शिकारी में, शिकार में ई प्रत्यय मिला दो। देखो शिकार में क्या लगा दो, ई प्रत्यय लगा दो। अब ई कौन सा लगाएँगे, छोटी बड़ी, बड़ी की मात्रा है तो बड़ी का प्रत्यय लगा दो। A is the right answer, ऐसे आंसर चुनना है तो बड़ी की मात्रा लगा देंगे, बड़ा ही आ जाएगा। ठीक है, चलो अब देखो मेरे लाल, कह रहे हैं चौवालीस, इंद्र का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंद्र का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंद्र का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंद्राणी, इंद्री, इंद्राणी या इंद्रा होगा। तो आप कहोगे सर इंद्राणी हो तुम, सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो। आपको पता होगा, आपने पढ़ा हुआ होगा, उसका मैंने आपको सुनाया होगा। दोहराता हूं, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके आगे मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। तो वहां पर गोरा और बादल के बारे में बताया था, तो उसमें मैंने इन शब्दों का प्रयोग किया हुआ है। इंद्राणी हो जाएगा, इंद्र का स्त्रीलिंग हो जाएगा, इंद्राणी शब्द का प्रयोग किया जाता है। C is the right answer. अगला देखिएगा 45 क्या बोल रहा है, निम्नलिखित शब्दों में से सही वर्तनी वाला विकल्प छांटना है। कह रहे हैं माणिक्य, माणिक्य, माणिकाय या माणिक्य हो जाएगा। तो माणिक्य एकदम ठीक शब्द है, एक प्रकार का रत्न होता है जिसे कई लोग धारण भी करते हैं। अगला देखिएगा 46 नंबर, यहाँ से एक गद्य आता है और इसी से गद्य को कायदे से समझने की कोशिश की जाएगी, गद्य में कोई मजाक नहीं चलेगा, कायदे से समझते हैं मेरे दोस्त। जिन लोगों ने अभी भी क्लास को लाइक नहीं किया मेरे प्यारे लाल लालियों, मैं देख रहा हूं कि जितने भाई मुझे लाइव होके देख रहे हैं उतना लाइक का बटन नहीं दबा हुआ है, ये गलत बात है। लाइक का बटन दब जाना चाहिए सबका। देखो क्या कह रहा है, आओ आओ बेटे बताता हूं मैं। देखो निम्नलिखित गद्यांश को पढ़िए और पढ़ करके उसमें 21 से 25 तक का उत्तर दीजिएगा। कह रहे हैं यह एक सर्वविवादित तथ्य है कि मानवीय गुणों का अधिकाधिक विकास विपरीत परिस्थितियों में होता है। हम अक्सर कहते हैं ना कि विपरीत परिस्थितियों में ही व्यक्ति का विकास होता है, मानवीय गुण आते हैं। अगर आपने गरीबी देखी है तो आप गरीब के ऊपर दया करोगे, अगर आपने मजदूरी करके मजदूर को समझा है, आप अगर मजदूरी करके कमाते हैं तो आप मजदूर की समस्या को समझोगे, है ना। अगर आप कार से चलते हो तो आप कार वाले को समझोगे, आप साइकिल और मोटरसाइकिल वालों को नहीं समझोगे, आप एरोप्लेन वाले को भी नहीं समझोगे क्योंकि आप उसको नहीं जानते एग्जैक्टली। तो ये स्पष्ट कर रहा है ये कि ये सर्वविवादित है कि मानवीय गुणों की अधिकता जो होती है ना वो विकास की विपरीत परिस्थितियों में होता है। जीवन में सर्वत्र इस तथ्य के उदाहरण भरे हुए हैं। कष्ट और पीड़ा आंतरिक वृत्तियों के परिशोधन के साथ ही एक ऐसी आंतरिक दृढ़ता को जन्म देता है जो मनुष्य को तप्त स्वर्ण की भांति खरा बनाता है। विपत्तियों के पहाड़ से टकराकर उसका बल बढ़ता है। हृदय में ऐसी अद्भुत वृत्ति का जन्म होता है कि एक बार कष्टों से जानबूझकर जूझकर वो फिर उनको खेल समझने लगता है। उसके हृदय में विपत्तियों को ठोकर मारकर अपना मार्ग बना लेने की वीरता उत्पन्न हो जाती है। मन की भांति ही शरीर की दृढ़ता शारीरिक श्रम के द्वारा आती है। शारीरिक श्रम शरीर को बलिष्ठ बनाता है और विपत्तियों और परिश्रम की अग्नि से तपकर शरीर का लौह इस्पात बन जाता है। जब एक शायर ने कहा कि मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आशा हो गई, मतलब इतनी ज्यादा मुश्किलें आई मुझ पर कि सब आसान लगने लग गया, ऐसा कुछ। ठीक है, चलिए। तो आ, तो वह इस सत्य से परिचित था। चारित्रिक दृष्टता दृढ़ता के लिए जो कार्य कष्टों का आधिक्य करता है, शारीरिक दृढ़ता के लिए वही कार्य श्रम करता है। दोनों ही ऐसे हथौड़े हैं जो पीट पीट कर शरीर और मन में इस इस्पाती दृढ़ता को जन्म देते हैं।
ठीक है? तो अब आओ इसके प्रश्नों को देखते हैं और कायदे से समझो एक एक तथ्य को जरा सा। कायदे में समझो तथ्य को। शारीरिक श्रम से शरीर होता है, क्या होता है जरा बताइए। शारीरिक श्रम से शरीर क्या होता है? बलिष्ठ, दृढ़, लचीला, इस्पाती। हमने आपको पढ़ाया है, अभी पढ़ के बताया है कि भैया अगर शारीरिक श्रम करते हैं तो शारीरिक श्रम से आपको क्या-क्या मिलेगा। शारीरिक श्रम से आपको मिलेगा बलिष्ठता, आपको दृढ़ता मिलेगी और आपका लचीलापन बढ़ेगा, आप इस्पाती हो जाएँगे। लचीली बात नहीं कही गई, यानी ए, बी और डी अगर विकल्प में है तो वो ठीक है और वो विकल्प दो में दिखाई पड़ रहा है। उम्मीद करते हैं कि आपने ये उत्तर चुन लिया होगा। अगला देखिएगा सैंतालीस नंबर सवाल, लौह इस्पात बन जाता है। लौह इस्पात बन जाता है, इस कथन से क्या आशय है? बलहीन बलवान हो जाता है, आ, अत्यंत कठोर और मजबूत बन जाता है, कठोर मगर लचीला बन जाता है, दुर्बल सबल बन जाता है। लौह इस्पात बन जाता है, इससे तात्पर्य निकलता है कि कठोर और लचीला, मतलब अत्यंत कठोर और लचीला बन जाता है व्यक्ति, कठोर और लचीला बन जाता है, कठोरपन और लचीलेपन की तरफ बढ़ जाता है। अड़तालीस देखिएगा, विपत्तियों के बीच अपना मार्ग बना लेने की क्षमता कब उत्पन्न हो जाती है? कष्टों से खेलकर, साधन संपन्न बनके, कष्टों से जूझ के, बाधाओं से बच के। बताएं। दो सवाल और हैं। ठीक है, देखिए क्षमता कब उत्पन्न हो जाती है बताएँगे। कष्टों से खेलकर, विपत्तियों से जूझकर, कष्टों से खेलकर हमारे भीतर। अड़तालीस उनचास नंबर देखिए, मनुष्य को सोना जैसा शुद्ध बनाने में सहायक है। सोना जैसा शुद्ध बनाने में सहायक है मन की दृढ़ता, आंतरिक दृढ़ता, आंतरिक वृत्तियाँ या शरीर की दृढ़ता। बताइए।
बताएँगे क्या? आंतरिक दृढ़ता आंतरिक दृढ़ता जो है वो मनुष्य को क्या करने के लिए, शुद्ध बनाने के लिए, सोने जैसा तप्त बनाने के लिए पर्याप्त है। अगला देखो, अंतिम सवाल है आज के प्रश्न का। विपरीत परिस्थितियाँ किसका उदाहरण है प्यारे बच्चों? तो देखिएगा, विपरीत परिस्थितियाँ किस बात का उदाहरण होती हैं? विपरीत परिस्थितियाँ आपके मानवीय गुणों का विकास करती हैं, आपके भीतर मानवता के परित्राण को बढ़ाने का प्रयास करती हैं। तो ये मानवीय गुणों के विकास में सहायक होती हैं प्यारे बच्चों। तो ये रहा आज का आपका पूरा सेशन, और इस सेशन को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइएगा, फेसबुक पर शेयर करिएगा प्यारे विद्यार्थियों। क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हम आपकी और कैसे मदद कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, मैं पुनः बता देना चाहूँगा कि आज संध्या बेला में आदरणीय संदीप सर की मैथ्स की क्लास होगी आपके बीच में। ये जो पूरा कंटेंट मैंने पढ़ाया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, कोई आपत्ति नहीं है। और इसके बाद आप देखेंगे कि आदरणीय संदीप सर की क्लास आपकी होगी। प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको बताया था आज ही के दिन मैथ्स आप लेंगे, ग्रुप सी स्पेशल है। ऐसा नहीं कि डी वाले बच्चे इसको नहीं कर सकते, वो भी कर सकते हैं। आप चाहे सी की तैयारी कर रहे हो, चाहे ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो, वो दोनों ही विद्यार्थी इस कक्षा का आनंद ले सकते हैं। आदरणीय संदीप सर आपको पढ़ाएँगे शाम को सात बजे। बिल्कुल नोटिफिकेशन जाएगा तो भी, नहीं जाएगा तो भी आपका अपना कर्तव्य है कि आप इसी चैनल पर सात बजे मिले। आज के लिए इतना ही। ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि क्लास कैसी लगी, मैंने आपकी जिस तरह से भी मदद की वो आपके लिए कितना उपयोगी है। और मां सरस्वती से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी की परीक्षा में आप सफल हों। आज के लिए इतना ही, और तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय हिंदी प्यारे विद्यार्थियों। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। जय हिंद।